Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 12th की जो आपकी सप्लीमेंट्री बुक है विस्तास, उसका चैप्टर नंबर 5 जो कि है should wizard hit mommy by John Updike. अब मैं आपको सबसे पहले विजर्ड का मतलब बता देती हूँ कि विजर्ड क्या होता है। ये जो पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हो, ये एक विजर्ड है, यानी ये मैजिक ट्रिक्स करते हैं, ये जादूगर आप कह सकते हो, तो ये विजर्ड होते हैं। ओके, इन ये यूजुअली इनकी जो अपीयरेंस होता है, इनकी बड़ी सी लॉन्ग बियर्ड होती है, ये ज़रूर से अपने हाथ में एक इस, लम, इस तरीके से एक लंबी स्टिक रखते हैं, या इनकी मैजिक वॉन्ड आप कह सकते हो, यानी कि जादू की छड़ी। ओके, तो इस पर्सन को हम विजर्ड कहते हैं। अब जो चैप्टर का नाम है should wizard hit mommy, ये आपको मैं डेफिनेटली एक्सप्लेन करूंगी, लेकिन पहले मैं आपको चैप्टर का जो हमारे ऑथर हैं जॉन अपडाइक, उनके बारे में बताऊंगी, और जब हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन समझेंगे अभी, तब मैं आपको समझाऊंगी कि चैप्टर के टाइटल का इसका क्या मतलब है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। About the author John Hoyer Updike, March 18 1932 में इनका बर्थ हुआ था और जनवरी 27 2009 में इनकी डेथ हुई थी। He was an American novelist, poet, short story writer and literary critic. तो ये कौन थे? ये एक अमेरिकन नॉवेलिस्ट थे, यानी नॉवेल्स लिखते थे, पोएट थे यानी कि कविताएं लिखते थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर था यानी राइटर थे यानी छोटी छोटी कहानियां भी लिखते थे। One of the only three writers to win the Pulitzer Prize for fiction more than once. ये इस दुनिया में सिर्फ तीन ही ऐसे राइटर्स हैं जिनको पुलित्जर प्राइज मिला है फिक्शन स्टोरीज लिखने पे, यानी कि फिक्शन यानी इमेजिनरी कहानी लिखने में, और इनको एक से ज़्यादा बार मिला है। ये ऐसे राइटर हैं। Updike published more than 20 novels, इन्होंने 20 नॉवेल से ज़्यादा लिखी हुई हैं। More than a dozen short story collection, dozen मतलब 12, तो कई सारी, मोर देन अ डजन यानी कई सारी इन्होंने शॉर्ट स्टोरीज भी पब्लिश करी हैं। As well as poetry, art and children's books during his career. तो कई सारी इन्होंने पोएट्रीज, आर्ट रिलेटेड बुक्स और बहुत सारी बच्चों की किताबें, चिल्ड्रंस बुक्स भी इन्होंने कई सारी पब्लिश की हैं। ओके, आ जाते हैं चैप्टर के इंट्रोडक्शन पे। इंट्रोडक्शन बताने से पहले मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ आपको चैप्टर का। क्या होता है, ये चैप्टर में एक फैमिली है। फैमिली में है फादर, मदर, उनकी बेटी और उनका बेटा। जो फादर है उनका नाम है जैक, मदर का नाम है क्लेयर, बेटी का नाम है जॉन, जिसको प्यार से शॉर्ट फॉर्म में सब बुलाते हैं जो, और इससे छोटा इसका भाई है जिसका नाम है बॉबी। अब जो मदर है क्लेयर, उनके दो बच्चे हैं जॉन एंड बॉबी। अभी वो प्रेग्नेंट है and she is 6 months pregnant and she is carrying the sixth baby, six months pregnant और वो अपना थर्ड बेबी कैरी कर रही है अभी। ओके, अब जो ज़्यादातर जो सारा काम है वो अब किसके ऊपर आ गया है? फादर के ऊपर, जैक के ऊपर। ओके, तो फादर का डेली रूटीन ये था कि जब भी वो काम से आते थे तो वो शाम को नैप करवाते थे बच्चों को। नैप यानी कि थोड़ी देर के लिए जब हम दिन में सोते हैं ना, 15-20 minutes, half an hour maximum इतना, उसे हम नैप कहते हैं। तो बच्चों को वो सुलाते थे और बेसिकली वो किसको सुलाते थे? अपनी बेटी जो को। और ये उनका रिचुअल था, यानी ये उनकी आदत थी कि जब भी वो उसको सुलाते थे वो उसको स्टोरीज सुनाते थे, कहानियाँ सुनाते थे। और उनकी कहानी यूजुअली एक ही टाइप की होती थी हमेशा, जिसमें मेन एक हीरो होता था जिसका नाम होता था रॉजर। अब रॉजर ये कोई भी हो सकता था, या तो रॉजर फिश हो जाती थी कभी, कभी रॉजर स्क्वेरल हो जाती थी, कभी राज रॉजर लायन हो जाता था। तो जिसकी भी स्टोरी होती थी उसमें हीरो का नाम ये रॉजर रखते थे फादर, ओके, जैक। अब जैक क्या करता था, यही कहानी हमेशा बताता था कि रॉजर था, उसको कोई प्रॉब्लम होती थी, फिर वो जाता था वाइज ओल्ड आउल के पास। वो अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने किसके पास जाता था? एक समझदार आउल के पास जाता था। फिर आउल उससे बोलता था जाओ तुम्हारी प्रॉब्लम विजर्ड ठीक करेगा। विजर्ड यानी कि वो जादूगर जिसके पास मैजिक स्पेल, मैजिक ट्रिक्स आती थी जिसको। फिर ये रॉजर उस विजर्ड के पास जाता था और विजर्ड उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता था और रॉजर खुश हो जाता था। फिर विजर्ड क्या बोलता था, बदले में मुझे पेनीज दो, यानी पैसे दो। रॉजर के पास यूजुअली पैसे नहीं होते थे या कम पैसे होते थे कंपैरेटिवली जितने विजर्ड ने उससे मांगे। फिर विजर्ड उसको रास्ता भी बताता था कि तुम इस इस जगह जाओ, वहाँ से तुम्हें पेनीज मिलेंगे, यानी पैसे मिलेंगे। और फिर वो रॉजर पैसे लेके आ जाता था और विजर्ड को देता था और विजर्ड खुश हो जाता था। तो जो भी जैक स्टोरी सुनाता था अपनी बेटी जो को, वो यूजुअली यही होती थी, बस थोड़े बहुत वेरिएशंस होते थे और जो रॉजर है वो चेंज हो जाता था। कभी फिश होती थी, कभी वो स्क्विरल होती थी, कभी मंकी हो जाता था, कुछ भी हो जाता था। ओके, फिर रॉजर की जो प्रॉब्लम है वो विजर्ड सॉल्व कर देता था और रॉजर खुश हो जाता था। अब रॉजर जब खुश हो जाता था वो भगते हुए अपने घर जाता था, अपनी मम्मी को बताता था और घर पे आवाज़ आती थी ट्रेन की। और ट्रेन में से कौन उतरता था? रॉजर के फादर उतरते थे। और कहाँ से आते थे? बॉस्टन से। Boston is a name of a place, एक जगह का नाम है। ओके, यूएसए में है ये जगह। तो यही हमेशा स्टोरी होती थी, बस थोड़े बहुत वेरिएशंस होते थे। जब उनकी बेटी जो है, जो जब टू इयर्स की थी तब से लेके अब वो फोर इयर्स की हो गई है, दो साल हो गए, जैक उसको यही यही कहानी सुना रहा है। तो बेसिकली पूरी कहानी रट गई है जैक जो को कि अब तो मुझे पापा यही यही बात सुनाएंगे। तो इस बार जो स्टोरी सुनाते हैं कौन? फादर अपनी बेटी को, जैक जो को, वो बताते हैं इस बार होता है रॉजर स्कंक। इस बार स्टोरी वो किसकी सुनाते हैं? रॉजर स्कंक की। स्कंक एक ऐसा एनिमल होता है जैसे ब्लैक कलर का कैट जैसे स्क्विरल टाइप का दिखता है। तो वो बताते हैं कि रॉजर स्कंक एक एनिमल था, उसको बहुत प्रॉब्लम थी और प्रॉब्लम क्या थी, उसकी बॉडी में से बहुत गंदी स्मेल आती थी।
जिसकी वजह से सारे फ्रेंड्स उससे दूर भागते थे और रॉजर बहुत दुखी हो गया। तो रॉजर अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए वाइज ओल्ड आउल के पास गया एंड एज यूजुअल आउल ने उसको भेजा विजर्ड के पास। विजर्ड ने उसको बोला आओ मैं तुम्हारी प्रॉब्लम ठीक कर देता हूँ। वो अपनी मैजिक वॉन्ड से कुछ मंत्र पढ़ते हैं और उसकी सारी गंदी स्मेल हटा देते हैं और इंस्टेड उसकी बॉडी में किसकी स्मेल आने लगती है, रोजेस की, और वो बहुत खुश हो जाता है। फिर वही होता है, रॉजर स्कंक को पैसे देने होते हैं विजर्ड को, क्योंकि विजर्ड ने उससे सेवन पेनीज मांगी होती थी, लेकिन स्कंक के पास कितने पैसे होते थे, सिर्फ फोर पेनीज होती थी। तो विजर्ड उसको एक रास्ता बताता है कि तुम यहाँ यहाँ जाओ और वहाँ तुम्हें तीन एक्स्ट्रा पेनीज मिलेंगी, वो तुम मुझे ला के दे देना। रॉजर स्कंक वही करता है, वो तीन पेनीज ला के विजर्ड को दे देता है और विजर्ड खुश हो जाता है। फिर रॉजर स्कंक अपने घर जाता है, अपनी मॉमी को बताता है और वैसे ही उसको ट्रेन की आवाज़ आती है और रॉजर स्कंक के फादर उतरते हैं ट्रेन में से। यस, लेकिन इस बार कहानी में ट्विस्ट होता है। क्या ट्विस्ट होता है? जो रॉजर स्कंक की मॉमी होती है वो बिल्कुल खुश नहीं है रॉजर स्कंक की इस रोजेज वाली फ्रेगनेंस से। वो उसको बहुत चिल्लाती है और कहती है कि किसने तुम्हें रोजेज वाली फ्रेगनेंस दी? तो वो कहता है मम्मी मुझे एक विजर्ड ने दी है और मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि अब मेरे फ्रेंड्स मुझसे दूर नहीं भाग रहे हैं। तो जो मॉमी होती है रॉजर स्कंक की वो बहुत गुस्सा होती है, वो कहती है तुम अभी के अभी मेरे साथ चलो और मैं अपने साथ अपनी अम्ब्रेला स्टिक लेके चलती हूँ और मैं ज़ोर से दे मारूंगी विजर्ड के ऊपर और वो ताकि सारी तुम्हारी रोजेस की फ्रेगनेंस हटा दे और तुम वापस से अपने ओरिजिनल स्कंक की जो, जो ओडर होता है, फ्रेगनेंस होते हैं, तुम उसमें आ जाओ। और एग्जैक्टली रॉजर स्कंक की मॉमी ऐसा ही करती हैं, विजर्ड के पास जाती हैं, अम्ब्रेला स्टिक ज़ोर से उसके सर पे दे मारती है और रॉजर स्कंक की रोजेस वाली स्मेल वो ले लेता है और वही ओल्ड वाली स्मेल दे देता है। अब ये बात सुनती है जब स्टोरी में जो, वो कहती है कि ऐसा क्यों किया, उसे सुनकर बहुत गुस्सा आ जाता है कि बेचारा रॉजर स्कंक, उसको पूरी फ्रेगनेंस मिल गई थी रोजेस की, सारे फ्रेंड्स भी अब उसके साथ खेल रहे थे, तो उसकी मम्मी ने ऐसा क्यों किया। और वो कहती है मम्मी अपने फादर को कि नहीं, अब आप मुझे कल ऐसी स्टोरी बताना जिसमें विजर्ड मॉमी को अपनी स्टिक, अपनी जो मैजिक वॉन्ड है उससे बहुत ज़ोर से मॉमी को हिट करे और मारे। तभी स्टोरी का नाम पड़ता है should wizard hit mommy. तो जो ऑथर हैं वो रीडर्स को इस कंडीशन पे छोड़ देते हैं कि आप अब खुद डिसाइड करो कि विजर्ड को क्या मॉमी को मारना चाहिए। तो मेरे हिसाब से अगर आप पूछोगे तो मैं कहूँगी नहीं, क्योंकि रॉजर स्कंक की जो मॉम थी उन्होंने जो किया वो सही किया। उनके बेटे की जो ओरिजिनल फ्रेगनेंस थी उन्होंने उसको वही वापस दिलाई और उसे पता है कि उनके बेटे के लिए क्या सही और क्या गलत है। विजर्ड को किसी की मॉमी को मारने का कोई राइट नहीं है। Okay, so now let's begin with the introduction.
The story revolves around a Jack who is a father of two kids, John जिसको शॉर्ट में जो कहते हैं और उसका छोटा भाई Bobby. His wife Claire is carrying their third child. Jack had a habit of telling his daughter Jo a story every Saturday and on Saturday afternoon naps. तो हर इवनिंग में और शाम को सैटरडेज को जैक अपनी बेटी जो को स्टोरी सुनाता था ताकि वो सो जाए, नैप ले ले, यानी थोड़ी देर के लिए सो जाए। This time when he was telling her a story, she interrupts him and asks him questions whenever she feels that things are not being told are not right. इस बार जब जैक अपनी बेटी जो को रॉजर स्कंक की स्टोरी सुना रहा था तो वो बार बार उसको इंटरप्ट करती है, यानी बार बार उसको रोकती है और अलग अलग क्वेश्चंस पूछती है, जिससे ये समझ में आ रहा है कि अब जो बड़ी हो रही है उसको चीज़ें समझ में आ रही है, तभी वो क्रॉस क्वेश्चंस कर रही है उससे। और वो क्यों क्वेश्चन कर रही है? क्योंकि जो चीज़ उसको स्टोरी में सही नहीं लग रही है उसका वो क्वेश्चन कर रही है अपने फादर से। So Jack now finds himself in a fix and doesn't know how to resolve Joe's question. तो अब जो फादर है जैक, वो बहुत ज़्यादा फिक्स हो गया है, यानी कंफ्यूज्ड स्टेट में आ गए, क्योंकि उसको समझ में नहीं आ रहा कि मैं अपनी बेटी के इन क्वेश्चंस का आंसर कैसे करूं। So this is all story all about. आगे बढ़ते हैं अब हम चैप्टर के Explanation पे। चैप्टर uh, के Explanation में बढ़ने से पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन और कंटिन्यू हो रहा है जिससे हम कंप्लीट कर लेते हैं। Parents feel that children should do और think exactly what they are told. तो पेरेंट्स को क्या लगता है कि बच्चों, बच्चे वही करें जैसा हमने उसे बोला है, जो वो अलग से करेंगे वो मतलब गलत है। पेरेंट्स को ऐसा लगता है। They should believe whatever they are told by their parents. और पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि बच्चे वो सारी चीज़ें बिलीव करें जैसा हमने उन्हें बता दिया है। But is this the right attitude? क्या ये राइट एटीट्यूड है? This moral question is raised by the story and left for the reader to decide what should be done. तो ये जो क्वेश्चन है should wizard hit mommy, ये क्वेश्चन इसीलिए दे दिया गया है ताकि हम रीडर्स अब डिसाइड करें कि क्या सही है क्या गलत है। क्या should wizard hit mommy जो जो कह रही है वो सही है, या जैक जो कह रहे हैं कि नहीं उसको नहीं मानना चाहिए वो सही है। इस नोट पे चैप्टर खत्म होता है और हम लोगों को डिसाइड करने के लिए हमको ऑथर ने छोड़ दिया है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं अब चैप्टर के Explanation पे। यहाँ से हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे बिल्कुल वर्ड टू वर्ड, एक एक वर्ड का मीनिंग मैं आपको एक्सप्लेन करती चलूंगी। So let's begin. In the evenings and for Saturday naps like today's, Jack told his daughter Jo a story out of his head. Naps यानी कि a short sleep specially during the day, जब दिन के वक्त आप थोड़ी देर के लिए 20-25 मिनट्स हाफ एन आवर के लिए सोते हो उसे हम नैप्स कहते हैं। तो इवनिंग में और सैटरडेज में, जैसे आज जैक अपनी स्टोरी बताता है जो को, अपनी बेटी जो को एक स्टोरी बताता है आउट ऑफ हिज हेड, यानी जैक जो भी अपनी बेटी को स्टोरी बताता है वो अपनी दिमाग की कुछ भी बताता है, कहीं से पढ़ के नहीं आता है, खुद ही बनाता है स्टोरी और अपनी बेटी को खुद ही सुनाता है।
This custom began when she was two, was itself now nearly two years old, and his head felt empty. Custom यानी कि ट्रेडिशन ऑफ स्टोरी टेलिंग। तो ये जो स्टोरी टेलिंग का कस्टम था ये जैक ने तब चालू किया था जो को सुनाना जब जो टू इयर्स की थी, और अब जो फोर इयर्स की हो गई है। इस बात को भी दो साल हो गए, that means जो अब फोर इयर्स की हो गई है। और अब स्टोरी सुना सुना के जैक का समझो हेड खाली हो गई, क्योंकि अब उसको और आइडियाज़ ही नहीं आ रहे कि अब मैं क्या सुनाऊँ उसको, क्योंकि वही वही रॉजर्स की स्टोरी वो हमेशा सुनाता है जो को। Okay, each new story was a slight variation of a basic tale. Tale यानी कि स्टोरी। तो जब भी स्टोरी सुनाता था जैक अपनी बेटी जो को, तो वो सेम ही स्टोरी होती थी, बस उसमें स्लाइट वेरिएशन, हल्के फुल्के चेंजेस ही होते थे। A small creature usually named Roger. जब भी वो स्टोरी सुनाता था उसमें एक स्मॉल क्रीचर, एक एनिमल होता था जिसका नाम हमेशा रॉजर होता था। वो कभी रॉजर फिश बन जाता था, कभी रॉजर स्क्वेरल हो जाता था, कभी रॉजर चिपमंक हो जाता था। चिपमंक एक छोटा सा एनिमल होता है जो स्क्विरल जैसी दिखती है, ब्राउन कलर का होता है ये। Okay, had some problem and went to went with it to the wise old owl. तो और क्या होता था स्टोरी में, हमेशा इस रॉजर को हमेशा प्रॉब्लम होती थी और वो इस वाइज ओल्ड आउल के पास जाता था अपनी प्रॉब्लम लेके। The owl told him to go to the wizard and the wizard performed a magic spell that solved the problem. तो विजर्ड कौन होता है? A man who has magical powers, एक ऐसा इंसान जैसे आप दिख रहा है इसके पास कुछ मैजिकल पावर्स होती हैं। और मैजिक स्पेल क्या होता है? A form of words used as magical charm, वो शब्द जिनको हम मैजिक करने के लिए यूज करते हैं, जैसे आब्रा कडाब्रा, इस टाइप के मंत्र। ओके, फिर आउल क्या करता है स्टोरी में, आउल उसको बोलता था तुम विजर्ड के पास जाओ। फिर वो रॉजर विजर्ड के पास जाता था अपनी प्रॉब्लम लिख के, विजर्ड कुछ मैजिक स्पेल परफॉर्म करता था और उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती थी। Demanding in a payment of number of pennies greater than the number that Roger creature had. Pennies यानी कि a small sum of money, ऐसे छोटे से सिक्के, कॉइन्स। तो जब प्रॉब्लम सॉल्व कर देता था विजर्ड रॉजर की, तो विजर्ड बदले में क्या माँगता था? पेनीज, कुछ पैसे माँगता था, और हमेशा उतने पैसे माँगता था जितने रॉजर के पास नहीं होते थे। फिर विजर्ड ये भी बताता था कि तुम्हें कहाँ मिलेंगे पैसे, but in the same breath directing the animal to place where the extra pennies could be found. फिर विजर्ड बताता था कि ये जो एक्स्ट्रा पेनीज मैं तुमसे मांग रहा हूँ ये तुम्हें कहाँ मिलेंगे। तो रॉजर उस जगह जाता था, पेनीज लाके विजर्ड को दे देता था और विजर्ड भी खुश हो जाता था। इसी टाइप की हमेशा स्टोरी सुनाता था जैक अपनी बेटी जो को।
The Roger was so happy he played many games with other creatures. जैसे ही रॉजर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाया करती थी वो हैप्पी हो जाता था और दूसरे क्रीचर्स, दूसरे एनिमल्स के साथ हैप्पीली बहुत गेम्स खेलता था। फिर वो घर जाता था अपनी मदर के पास पास in time to hear the train whistle that brought his daddy home from the Boston. Boston क्या है? अ सिटी इन यूएसए, यानी United States of America. Roger अपने फ्रेंड्स के साथ खेल के फिर अपने पास अपने घर मम्मी के पास चले जाता था। जब घर जाता था तो उसको ट्रेन की आवाज़ आती थी इस तरीके से, और ट्रेन में से कौन आते थे? रॉजर के फादर आते थे हमेशा बॉस्टन से। ये स्टोरी हमेशा ऐसी ही रहती थी जब भी जैक जो को सुनाता था। सिर्फ रॉजर जो है वो चेंज हो जाता था, कभी वो स्क्विरल होता था, कभी चिपमंक होता था, कभी फिश हो जाता था, कभी भी हो जाता, कोई सा भी अलग अलग क्रीचर होता था। तो यही स्टोरी वो दो साल से अपनी बेटी को सुना रहा है। Jack described their supper and the story was over. ये पूरी कहानी खत्म होती थी, फिर जैक अपना सपर डिस्क्राइब करता था। सपर यानी कि जो शाम की इवनिंग लाइट मील आप जो खाते हो डिनर से पहले, वो तो वो ये सपर बोलता था, अब मुझे ये खाना है, अब मुझे सपर खाना है, और बस उसकी स्टोरी खत्म हो जाया करती थी। Working his way through this scheme was specially fatiguing on Saturday because Joe never fell asleep in naps anymore, and knowing this made the rite seem futile. Fatigue, fatiguing, fatiguing मतलब टू फील एग्जॉस्टेड या टायर्ड, जब आप बहुत थक जाते हो उसे हम फटीगिंग कहते हैं। राइट का मतलब क्या होता है? अ सोशल कस्टम और a work a person is doing, एक ऐसा काम जो इंसान काफ़ी टाइम से कर रहा है। फ्यूटाइल मतलब क्या होता है? पॉइंटलेस या वेस्ट, किसी काम का नहीं। तो अब क्या होता है, अब जो फोर इयर्स की हो गई है, बड़ी हो गई है। पहले जब बच्चे छोटे होते हैं तो काफ़ी देर तक सोते हैं, लेकिन जैसे जैसे बड़े होते हैं उनकी नींद कम होती है। एग्जैक्टली जो के साथ भी ये हुआ। अब वो फोर इयर्स की हो गई है, वो दिन में ज़्यादा नहीं सोती है। अब जैक ये स्टोरी क्यों सुनाता था जो को? ताकि जो सो जाए दिन में थोड़ी देर। अब बड़ी हो रही है, उसको सोना अब अच्छा नहीं लगता, तो अब जो बहुत कोशिश करता है स्टोरी सुनाने की और थक भी जाता है सैटरडेज को इतनी सारी स्टोरी सुना के इसको, क्योंकि जो सोती ही नहीं है। तो जब वो सोती नहीं है तो जो जैक को ये लगता है कि जो मैं ये काम कर रहा हूँ ये फ्यूटाइल है, यानी वेस्ट है, यानी मैं कितनी भी कहानी सुना रहा हूँ जो तो सो ही नहीं रही। Okay, The little girl was not so little anymore. The bumps her feet made under the covers were halfway down the bed, their big double bed that they had let her be in for naps and when she was sick. अब जो ये लिटिल गर्ल है जो जो कि अब लिटिल नहीं रही, बड़ी हो गई है, फोर इयर्स की हो गई है, अब इसको ज़्यादा नींद भी नहीं आ रही, ये अब ज़्यादा बड़ी नहीं रही, क्योंकि जिस बेड पे, जो बेड इन्होंने डबल बेड रखा था उसको सुलाने के लिए, या कभी उसकी तबीयत ख़राब होती तो उस पर सुला लेटाने के लिए जो इसके पेरेंट्स ने बेड रखा था, अब उसके जो पैर हैं वो ऐसे बाहर निकल रहे हैं।
कवर्स के बाहर, कवर यानी टॉप शीट जो हम पहनते हैं, जिसको हिंदी में हम ओढ़ने वाली चादर बोलते हैं ना, वो उसे हम कवर्स कहते हैं। तो अब कवर्स के बाहर से उसके पैर ऐसे बाहर निकल रहे हैं, यानी कि वो बड़ी भी हो रही है। Yes, had at last arranged herself and from the way her fat face deep in the pillow shone in the sunlight sifting through the drawn shades. Fat face का मतलब क्या है? चबी फेस। उसका मोटा चेहरा नहीं था, जैसे छोटे बच्चों का चबी फेस होता है ना, उसका वो था। ओके, शोन मतलब past participle of shine, shine यानी चमकना, उसका पास्ट टेंस होता है शोन। सिफ्टिंग क्या होता है? सीविंग, छनना। ओके, और शेड्स क्या होता है? कर्टन्स, पर्दे, इस तरीके से। ओके, तो यहाँ बोल रहे हैं कि अब जैक बड़, अब जो बड़ी हो गई है, सो भी नहीं रही है, अब क्या कर रही है, उसने अपने आप को बड़े आराम से अरेंज कर लिया है शीट्स के अंदर, यानी कवर्स के अंदर, चादर के अंदर अरेंज कर लिया, और वो रेडी है स्टोरी सुनने के लिए। और उसका चेहरा जो है वो पिलो पर लेटा हुआ है, मतलब जो उसका फेस है, उसका जो हेड है वो पिलो पर रखा हुआ है और वो शाइन कर रहा है। क्यों शाइन कर रहा है? क्योंकि उस कमरे में जो कर्टन्स लगे उसमें से बाहर की धूप छन के आ रही है। किसके फेस पे? जैक के फेस पर, और उसका फेस शाइन कर रहा है। और ये चेहरा देख के जैक को लग रहा है कि जो जो है उसका चेहरा तो पूरा शाइन कर रहा है, यानी सोने के इसके कोई आसार नहीं है, ये बिल्कुल भी स्लीपी फील नहीं कर रही है। It did not seem fantastic that some magic would occur and she would take her nap like an infant of two. तो जैक सोचता है कि अब शायद कोई मैजिक ही हो सकता है जिससे जो सो जाए, क्योंकि इसका शाइन होता हुआ चेहरा देख के मुझे तो नहीं लगता ये अब सोने वाली है। तो वो कहता है शायद कोई मैजिक ही हो जाए कि दो साल के बच्चे की तरह सो जाए जो बहुत देर तक लॉन्ग आवर्स की स्लीप लेते हैं। Her brother Bobby was two and already asleep with his bottle. अब जो का छोटा भाई है बॉबी जो टू इयर्स का है, वो ऑलरेडी अपनी मिल्क की बॉटल फिनिश करके सो चुका है, लेकिन जो नहीं सोई अब तक। Jack asked who shall the story be about today. तो जैक सोचता है कि अब मुझे स्टोरी बतानी पड़ेगी जो को, क्योंकि वो ऐसे सो ही नहीं रही। तो वो कहता है अच्छा बताओ जो, आज तुम्हें किसके बारे में स्टोरी सुननी है? आज हमारी स्टोरी का हीरो कौन होगा? रॉजर तो होगा, लेकिन कौन होगा? वो ये पूछ रहा है जो से। Roger, Jo squeezed her eyes and shut and smiled to be thinking she was thinking. तो रॉजर कहती है हमारा हीरो होगा रॉजर, और ऐसे करती है मतलब खुश होके, क्योंकि उसको पता है दो साल से वही कहानी सुन सुन के कि रॉजर ही होगा हमारी कहानी का hero. Her eyes opened her mother's blue. Her eyes opened mother's blue. जैसे ही जो ने ऐसे किया, रॉजर खुश होकर अपनी आंख खोली तो उसकी ब्लू कलर की आंखें थी। तो जैक ने देखा उसकी जो ब्लू आंखें हैं वो एग्जैक्टली उसकी मॉम जैसी, यानी कि जैक की वाइफ क्लेयर। तो जैसे उसकी वाइफ की ब्लू आईज है वैसे एग्जैक्टली उसकी बेटी जो की भी ब्लू आईज है।
Skunk, she said firmly. तो जो कहती है आज हमारा हीरो होगा स्कंक। ये जो आप पिक्चर मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हो ये होता है स्कंक। स्कंक क्या होता है? A small cat sized animal, ऐसे छोटा सा कैट जैसे दिखने वाला एनिमल। तो वो कहती है आज हम स्कंक की स्टोरी सुनेंगे। A new animal, they must talk about skunks at nursery school. तो जो जैक सोचता है कि अच्छा इसने मुझे एक, एक नए एनिमल का नाम बताया है, हो सकता है इसने अपने नर्सरी स्कूल जहाँ जाती है वहाँ इसके बारे में सीखा है तभी मुझे बोल रही है। Having a fresh hero momentarily stirred Jack to creative enthusiasm. Stirred यानी कि move or cause to move with excitement. तो जैसे ही जैक ने सुना कि आज कोई नया एनिमल है स्कंक और उसके बारे में मुझे आज जो को स्टोरी सुनानी है, तो वो बहुत एक्साइटेड होगा कि चलो ठीक है कोई वही पुरानी पुरानी चीज़ों से थोड़ा डिफरेंट हो गया आज स्कंक, तो स्टोरी तो वही रहेगी, बस हीरो आज रॉजर स्कंक होगा। Okay, all right he said. फिर जैक कहता है ठीक है, और फिर कहानी बताना स्टार्ट करता है। वो कहता है once upon a time in the deep dark woods there was a tiny little creature by the name of Roger Skunk and he smelled very bad. तो जैक बोलता है एक बार एक वुड्स में यानी जंगलों में एक छोटा सा क्रीचर रहता था और उसका नाम था रॉजर स्कंक और उसमें से बहुत गंदी स्मेल आती थी। यस जो सेड, तो जो कहती है हाँ, क्योंकि जो को पता है कि रॉजर से ही कहानी चालू होती है। He smelled so bad that none of the other little woodland creatures would play with him. Woodland यानी कि लैंड कवर्ड विद ट्रीज, यानी जंगल जो पूरा ट्रीज से भरा हुआ रहता है। तो जैक बताता है जो को कहानी में कि पूरे वुडलैंड में जितने क्रीचर्स रहते थे वो कोई भी रॉजर स्कंक को पसंद नहीं करते थे उसकी बैड स्मेल की वजह से, और कोई उसके साथ खेलता भी नहीं था। Jo looked at him solemnly, she hadn't foreseen this. Solemnly यानी कि विद डीप सिंसेरिटी और सीरियसली, यानी जब आप किसी को सीरियसली ऐसे देखते हो उसे हम कहते हैं सॉलमली, और फोरसीन यानी पहले से प्रिडिक्ट करना। तो जब जैक ने बताया कि वो बहुत गंदी तरीके से स्मेल करता है और कोई फ्रेंड्स उसके साथ नहीं खेलते, तब जो ऐसा सुनती है, सीरियसली देखती है, और ये तो उसने सोचा भी नहीं था कि जैक मुझे ऐसा बताएगा कि स्मेल करता है। ये प्रॉब्लम उसने प्रिडिक्ट नहीं करी थी कि ये प्रॉब्लम होगी रॉजर स्कंक की। Whenever he would go out to play, Jack continued with zest, remembering certain humiliations of his own childhood. Of all the other tiny animals would cry, Oh, oh, here comes a Roger Stinky Skunk. And they would run away, and Roger Skunk would stand there all alone, and two little round tears would fall from his eyes. Zest मतलब एनर्जी और ग्रेट एंथुजियाज्म. ह्यूमिलिएशंस मतलब make someone feel ashamed and foolish by injuring their dignity and pride.
ह्यूमिलिएशंस यानी कि जब आप किसी को बहुत अशेम्ड, बहुत शर्मनाक फील कराते हो, उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट को ठेस पहुंचाते हो और उनको बुरा फील कराते हो, वो होता है ह्यूमिलिएशंस। ओके, स्टिंकी यानी कि स्मेली, किसी की बहुत गंदी अनप्लेजेंट स्मेल होती है तो उसे हम स्टिंकी कहते हैं। तो जैक आगे स्टोरी कंटिन्यू करता है और वो कहता है कि जब भी वो बाहर खेलने जाता है, और ये जो स्टोरी है ना जैक बहुत एनर्जी से बता रहा है क्योंकि इस बार कोई नया एनिमल है, तो वो कहता है जब भी बाहर रॉजर स्कंक खेलने जाता है सारे फ्रेंड्स जो होते हैं भग जाते हैं उससे दूर और कहते हैं ऊ रॉजर स्टिंकी स्कंक फिर से आ गया, और सब दूर भाग जाते थे उससे क्योंकि उसमें से बहुत गंदी स्मेल आती थी। और बेचारा रॉजर स्कंक वहीं बेचारा अकेले खड़े रहता था और दो आंसू उसके दोनों आंखों से ऐसे टीयर्स निकलते थे। और जब जैक ये बात जो को बता रहा था उसको अपने बचपन के दिन के ह्यूमिलिएशंस याद आ गए। शायद जैक जब छोटा बच्चा था तो दूसरे फ्रेंड्स जो थे उसके, उन्होंने उसके साथ ऐसा कभी उसको अशेम्ड फील कराया और उसको बुरा लगा था। तो जब रॉजर स्कंक की कहानी बता रहा था जो जैक, तो उसको अपने बचपन के दिन याद आ रहे थे जब उसने भी ऐसा रॉजर स्कंक जैसा अशेम्ड फील किया होगा। तो ये वो बता रहा था और ऐसा सोच भी रहा था। The corners of Joe's mouth drop down. अब जब रॉजर स्कंक बेचारा वहां अकेले खड़े होकर रो रहा था, जब जो ने ये बात सुनी तो उसके जो कॉर्नर्स हैं जो के वो ऐसे हो गए, ऐसे वो सैड हो गई बेचारे रॉजर स्कंक की बात सुन के। And her lower lip bent forward as he traced with a forefinger along the side of her nose the course of one of the Roger Skunk's tears. तो जैक ने जो के फेस पे ऐसा करके बताया, पता है कैसे रो रहा था रॉजर स्कंक, ऐसे उसने ऐसा करा अपनी बेटी के फेस पे, तो वो यूं हो गई बेचारी, सैड हो गई कि अरे बेचारा ऐसे रो रहा था, कोई नहीं खेल रहा था उसके साथ। Won't he see the owl? तो अब जो पूछती है अपने फादर से क्या वो आउल से मिलने नहीं जाएगा, क्योंकि उसको तो स्टोरी पता है कि अभी आउल के पास फिर विजर्ड के पास ऐसे। तो वो अपने फादर से पूछती है वो आउल से नहीं मिलने जाएगा अपनी प्रॉब्लम लेके। She asked in a high and faintly roughened voice. तो बेचारी दुखी होकर पूछती वो आउल के पास नहीं जाएगा। Sitting on the bed beside her, Jack felt the covers tug as her legs switched tensely. Tug यानी कोई चीज अपनी तरफ बहुत जोर से खींच लेना, टू पुल सडनली। स्विच्ड यानी कि अपनी पोजीशन इधर से उधर चेंज करना। टेंसली यानी कि unable to relax because of worries, क्योंकि आप बहुत टेंशन में आपको किसी चीज़ की बहुत चिंता हो रही है। तो जब रॉजर स्कंक अकेला खड़ा हुआ था वहां पे रो रहा था, ये बात जैक ने जो को बताई, तो जैक ने नोटिस किया कि साइड में जो जो बैठी थी उसने सारे जो शीट कवर्स थे, जो ऊपर की ओढ़ने वाली चादर थी, वो अपनी तरफ खींच ली, पैर अपने इधर से उधर हिला रही थी क्योंकि वो टेंस हो गई बेचारी, चिंता में आ गई कि अरे बेचारे रॉजर स्कंक के साथ ऐसा हो रहा है।
He was pleased with this moment. He was telling her something true, something she must know, and had no wish to hurry. तो जब जैक ने ये रिएक्शन देखा अपनी बेटी जो का, तो वो बहुत प्लीज्ड हुआ, यानी बहुत हैप्पी हुआ, बहुत खुश हुआ। क्यों खुश हुआ? क्योंकि जैक इस स्टोरी के माध्यम से अपनी बेटी को लाइफ का कुछ ट्रू, कुछ ट्रू चीज़, कुछ रियलिटी बता रहा था कि बेटा अगर आप क्लीन नहीं रहोगे, साफ नहीं रहोगे, तो आपके अंदर से बहुत गंदी स्मेल आएगी और सारे लोग आपसे, आपके सारे फ्रेंड्स दूर भागेंगे, और ये चीज़ बच्चों को आना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए जैक खुश हो रहा था कि वो एक ऐसी चीज़ बता रहा है जो कि सही है और जो को ये चीज़ समझ में भी आ रही है कि अगर हम क्लीन नहीं रहेंगे तो हमारे अंदर से स्मेल आएगी और लोग हमसे दूर भागेंगे। और इसीलिए वो अपनी स्टोरी बहुत धीरे धीरे बता रहा था जो को, ताकि वो समझे। वो कोई हरी में नहीं था, यानी कोई जल्दबाजी में नहीं था स्टोरी सुनाने के लिए। But downstairs a chair scraped and he realized he must get down to help Claire paint the living room woodwork. Scraped यानी कि ड्रैग और पुल हार्ड, जब आप कोई चीज़ बहुत ज़ोर से खिसकाते हो या पुल करते हो और उसकी तेज़ आवाज़ आती है वो। तो जो को स्टोरी सुनाते वक्त जैक ने सुना कि नीचे वाले फ्लोर से चेयर कोई बहुत ज़ोर से ड्रैग कर रहा है और उसने उसने सोचा कि ये ये मेरी वाइफ क्लेयर है और वो क्या कर रही है, नीचे लिविंग रूम में जितना भी लकड़ी के फर्नीचर है उसको पेंट कर रही है। तो ये सारी आवाज़ भी ऊपर जैक को आ रही थी। तो जब सुनता है जैक अपनी वाइफ की नीचे आवाज़ वगैरह सुनता है तो वो उस पर ध्यान नहीं देता है और फिर जो को स्टोरी सुनाना कंटिन्यू करता है और कहता है, well he walked along very sadly and came to a very big tree and in the tip top of the tree was an enormous wise old owl. Enormous यानी कि वेरी लार्ज इन साइज, जो बहुत बड़ा होता है साइज में। तो फिर वो कंटिन्यू करता है बताना और कहता है कि फिर वो बहुत दुखी हो गई और धीरे धीरे वो एक बड़े से ट्री के टिप टॉप, यानी मान लीजिए ये एक बड़ा सा ट्री है और एकदम टॉप पे यहाँ एक छोटा सा घर है जहाँ पे ये आउल रहता है। तो इस ट्री के टिप टॉप में एक बहुत बड़ा वाइज ओल्ड आउल रहता था। वाइज यानी बहुत समझदार था वो। गुड, तो जो कहती है गुड क्योंकि उसे पता है कि हाँ अभी आउल के पास आना ही था। Mister Owl, Roger Skunk said, all the other little animals run away from me because I smell so bad. तो वो अपनी प्रॉब्लम बताता है और कहता है आउल को कि मिस्टर आउल, सारे जो बच्चे हैं मुझसे दूर भागते हैं क्योंकि मेरे में से बहुत गंदी स्मेल आती है। So you do, the owl said, very very bad. तो आउल कहता है हाँ सही बात है, तुम में से बहुत गंदी स्मेल आ रही है और वेरी वेरी बैड, बहुत ही बुरी स्मेल आ रही है। तो आउल भी उससे कहता है कि स्मेल आ रही है।
What can I do? Roger Skunk said and he cried very hard. तो रॉजर स्कंक पूछता है कि मैं क्या करूं अब, और फिर वो बहुत तेज तेज रोने लगता है। The wizard, the wizard, Joe shouted and sat right up and a little golden book spilled from the bed. तो जैसे ही वो रोने लगता है और वो पूछता है स्टोरी में कि मैं क्या करूं, तो जो को पता है कि अब आगे वो ये बोलेगा कि विजर्ड के पास जाओ, तो वो एकदम एक्साइटेड हो जाती है, बेड से उठ के बैठ जाती है और कहती है विजर्ड विजर्ड। और जैसे ही उठती है एक गोल्डन कलर की बुक पड़ी होती है उनके बेड पे, वो नीचे गिर जाती है। तो बेचारा जैक सोचता है कि मैं इसको सुलाने के लिए इतना कहानी बता रहा हूँ और ये तो और एक्साइटेड हो गई है और एनर्जेटिक फील कर रही है और ये तो उठ के बैठ गई है। Now Joe, daddy is telling the story, do you want to tell daddy the story? No, you me. तो अब जो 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 जैक है वो जो को बोलता है कि देखो सुनो जो, अब डैडी तुम्हें स्टोरी बता रहे हैं, तुम्हें मुझे नहीं बतानी, क्या क्या तुम बताओगे डैडी को स्टोरी? तो कहती है वो नो you मी, मतलब आप मुझे सुनाओगे। Then lie down and be sleepy. फिर वो कहता है हाँ तो लेट जाओ और थोड़ा स्लीपी फील करो, क्योंकि वो अपनी बेटी को सुलाने की कोशिश कर रहा है। Her head relapsed into the pillow and she said, out of your head. Relapsed यानी कि वेंट बैक, तो उसने अपना सर वापस से पिलो पर रख दिया और फिर वो कहती है अपने डैड से आउट ऑफ your head, यानी अपने मन से ठीक है सुनाओ आप मुझे कहानी और कंटिन्यू करो। Well, the owl thought and thought, at last he said, why don't you go to see the wizard? तो फिर वो बताता है कि आउल ने बहुत देर तक सोचा और फिर बोला उसको रॉजर स्कंक को कि क्यों ना तुम विजर्ड से जाके मिलो। Daddy, what are magic spells real? फिर से जो बीच में इंटरप्ट करती है और कहती है अपने फादर से डैडी, वो कहते हैं क्या? फिर वो कहती है ये मैजिक स्पेल्स रियल होते हैं क्या, यानी कि जो ये मैजिक के जो मंत्र वगैरह होते हैं ये सब रियल होते हैं क्या? This was a new phase, just the last month, a reality phase. तो जो ने ये क्वेश्चन पूछा और जैक ने ये सोचा कि ये सब पिछले महीने से ही चालू हो रहा है। पिछले महीने से जो अब बहुत सारे क्वेश्चंस करने लगी, क्योंकि अब क्या है जो बड़ी हो गई है। क्या है जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं उनके जो क्यूरियस क्वेश्चंस होते हैं, क्यूरियोसिटी भरे क्वेश्चंस होते हैं, वो बढ़ते जाते हैं। वो हर बात पे सवाल जवाब बहुत करते हैं पेरेंट्स से। तो एग्जैक्टली जो की भी वही सिचुएशन थी। तो जो ने अपने फादर से पूछा कि जो मैजिक स्पेल्स विजर्ड करते हैं ये असली होते हैं क्या? When he told the spiders eat bugs, he turned to the mother, her mother and asked, do they really? तो जैक बोलता है, सोचता है कि ये सब पिछले महीने से स्टार्ट हो रहा है कि जो हर बात पे बहुत क्वेश्चंस पूछ रही है। थोड़े दिन पहले जो थोड़े दिन पहले जैक ने जो को बोला था कि पता है स्पाइडर्स होते हैं ना, वो बग्स को खाते हैं। तो उसने अपनी मदर की तरफ टर्न किया जो ने और पूछा, do they really, सही में? तो ये अब हर बात मान नहीं रही, क्रॉस क्वेश्चन करके अपने आप को सेटिस्फाई कर रही है कि अच्छा ये सच है कि गलत। तो ये बढ़ते बच्चे, ग्रोइंग चिल्ड्रन की ये निशानी होती है। And when Claire told her God was in the sky and all around them, she turned to her father and insisted with a sly yet eager smile, is he really? तो जब जो की मदर क्लेयर ने उसको बताया, बताया कि तुम्हें पता है गॉड जो है वो हर जगह है और स्काई में रहते हैं, हर जगह रहते हैं और हमारी हेल्प करते हैं। तो उसने एक स्लाई यानी कनिंग स्माइल दी और वो काफ़ी ईगर थी, काफ़ी जानने के इच्छुक थी। वो स्माइल करते हुए अपने फादर से पूछती है, is he really, क्या सही में गॉड हमारे आसपास रहते हैं, स्काई में रहते हैं? तो वो बिलीव नहीं करती, वो इस तरीके से क्या करती है, बस अपने क्रॉस क्वेश्चन पूछती है जैसे सारे बच्चे करते हैं। They are real in story, they are real in stories, Jack answered curtly. Curtly यानी कि रूडली। तो फिर जैक उसको रूडली थोड़ा आंसर कहता है कि हाँ हाँ गॉड ये सब बहुत स्टोरीज में होते हैं, असलियत में नहीं होते, क्योंकि वो इरिटेट हो रहा है और वो सो भी नहीं रही होती है। She had made him miss a beat in the narrative. Narrative यानी कि स्टोरी। तो वो इसलिए इरिटेट हो रहा होता है क्योंकि जो रॉजर स्कंक की स्टोरी वो सुना रहा होता है उसके बीच में उसने वो मैजिक स्पेल्स वाला क्वेश्चन पूछ के उसको इंटरप्ट कर दिया। वो एकदम से भूल ही गया था कि मैं नैरेटिव में यानी स्टोरी में कहाँ हूँ। फिर उसको याद आता है और फिर वो स्टोरी आगे कंटिन्यू करता है और कहता है, The owl said, go through the dark woods under the apple trees into the swamp over the creek. तो फिर वो बताता है कि आउल ने रॉजर स्कंक को बोला कि तुम डार्क वुड्स, एकदम अंधेरे भरे जंगल में एक एप्पल ट्री होंगे, वहां पे जाओ। स्वॉम्प में, स्वॉम्प क्या होता है? An area of low lying uncultivated ground where water collects a marshy land. तो एक ऐसा लैंड जो मार्शी होता है, यानी, यानी जहाँ पर बहुत कीचड़ होती है और वहाँ पे कल्टीवेशन नहीं कर सकते, यानी कि पेड़ पौधे क्रॉप्स नहीं उगा, उगा सकते। तो ऐसा बताया आउल ने रॉजर स्कंक को कि तुम मार्शी लैंड की तरफ जाओ और क्रिक के ओवर, क्रिक यानी कि अ स्मॉल रिवर, एक नदी को इस तरह पार करके जाना, वहां तुम्हें विजर्ड मिलेंगे। व्हाट्स अ क्रिक? तो जो पूछती है क्रिक क्या है, तो उसके फादर बोलते हैं a little river. Over the creek and there will be the wizard's house. तो वो बताते हैं स्टोरी में कि क्रिक के उस पार कि एक विजर्ड का घर है। And that's the way Roger Skunk went, and pretty soon he came to a little white house and he rapped on the door. Rapped यानी कंटिन्यूसली नॉक करना जोर जोर से किसी के दरवाजे पे। तो जैक बताते हैं स्टोरी में कि रॉजर स्कंक ने वैसा ही किया, वो जल्दी से गया और वो फाइनली विजर्ड का जो वाइट ओल्ड हाउस है वहां पे पहुंचा और डोर पे रैप करने लग गया, यानी जोर जोर से नॉक करने लग गया।
Jack rapped on the window sill and under the covers Joe's tall figure clenched in in an infantile thrill. Sill क्या होता है? अ विंडो शेल्फ और विंडो ओपनिंग। इस तरीके की जो विंडो होती है ना, इसको हम, इसकी जो बॉर्डर होती है ऐसा, ऐसी, इसको विंडो सिल कहते हैं। ओके, क्लेंच्ड यानी टू टाइटन समथिंग, अपने आप को बिल्कुल टाइट कर देना, उसे हम कहते हैं क्लेंच्ड। इन्फेंटाइल क्या होता है? चाइल्डिश, बचपने वाली चीज़, बच्चों वाली चीज़ें। और थ्रिल क्या होता है? एक्साइटमेंट। तो जब रॉजर स्कंक गया विजर्ड के घर पर और उसने नॉक किया, तो ये जो नॉक करने का साउंड है, ये जैक ने जो को खिड़की पर करके बताया। उसने ऐसे ऐसे नॉक करके बताया उसने अपनी बेटी को कि इस तरीके से आवाज़ निकाली रॉजर स्कंक ने दरवाजे से। तो वो जैसे बच्चे कैसे एक्साइटेड हो जाते हैं, वो भी बहुत एक्साइटेड हो गई, अपने आप को ऐसे टाइटन कर लिया उसने और बिल्कुल खड़ी हो गई। यानी इससे ये दिखता है कि वो कितनी एक्साइटेड थी और अभी भी स्लीपी नहीं थी। And then a tiny little old man came out with a long white beard and a pointed blue hat. तो जैसे ही रॉजर स्कंक ने दरवाजे पे नॉक किया, अंदर से कौन निकला? एक बहुत ही छोटी हाइट का मैन जिसकी बहुत लंबी सी ऐसी बियर्ड थी, बिल्कुल इतनी लंबी लंबी, और उसने ब्लू कलर की ऐसी हैट पहनी हुई थी। And said, what is what you want, you smell awful. तो उसने क्या बोला रॉजर स्कंक से कि कौन हो तुम, क्या चाहिए तुम्हें, कितनी गंदी बदबू आ रही है तुम में से। तो ऐसा विजर्ड ने बोला रॉजर स्कंक से। The wizard's voice was one of Jack's own favorite effects. He did it by scrunching up his face and somehow whining through his eyes. अब जैक ने जो को ये साउंड निकाल के बताया कि विजर्ड ने कैसे बोला रॉजर स्कंक को। तो ये जो आवाज़ है कि watch what you want, ये जो विजर्ड की आवाज़ है ये जैक की खुद की भी फेवरेट है। जैक को बहुत अच्छा लगता है विजर्ड की ऐसी आवाज़ निकालना। और वो क्रंचिंग करता है, यानी कि लाउड नॉइज बनाते हैं अपने फेस पे से रिंकल्स बना के, तो ये करना बहुत अच्छा लगता था उसको। वाइनिंग यानी कि वाटरी, तो वो क्या करता था, ऐसे करके अपनी आंखों में थोड़ा पानी प्रोड्यूस करता था, अपनी आंखों को थोड़ी वाटरी बनाता था ताकि वो बिल्कुल इफेक्ट के साथ जैक को सुना पाए विजर्ड का साउंड, जो को सुना पाए विजर्ड का sound. Which felt for the interval rheumy, rheumy यानी कि वाटरी। तो वाइनिंग क्या होता है? Sound of a loud cry, बहुत जोर से इस तरीके से आवाज़ निकालना बहुत अच्छा लगता था जैक को, ताकि वो जो को सुनाए। और रूमी यानी आंखों को वाटरी करना, तो इस तरीके के इफेक्ट्स वो करता था जो को सुनाने के लिए।
He felt being an old man suited him. तो जैक को लगता था कि ये ओल्ड मैन विजर्ड की जो एक्टिंग है ना मेरे को बहुत सूट करती है, मैं बहुत अच्छे से कर लेता हूँ। I know it, Roger Skunk said, and all the little animals run away from me. तो जैसे ही विजर्ड ने रॉजर स्कंक को बोला कि छी तुम में से कितनी गंदी स्मेल आ रही है, तो रॉजर कहता है मुझे पता है और इसी वजह से सारे जो लिटिल एनिमल्स हैं मुझसे दूर भाग जाते हैं, कोई नहीं खेलता मेरे साथ। The enormous wise old owl said you could help me. तो और उसने बोला कि जो बड़ा सा वो ओल्ड आउल है उसने मुझे बोला कि आप मेरी मदद कर लोगे। Well maybe come in, come on and don't get too close. तो विजर्ड कहते हैं हाँ ठीक है, मैं शायद तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, आ जाओ मेरे घर में अंदर, पर ज़्यादा मेरे पास मत आओ क्योंकि तुमसे बहुत स्मेल आ रही है। Now inside Joe there were all these magic things all jumbled together in a big dusty heap because the wizard did not have any cleaning lady. Jumbled यानी कि सारी चीज़ें एक दूसरे में मिक्स होके पड़े रहना और बहुत अनटाइडी, बहुत गंदी तरीके से। हीप यानी कि ढेरी, objects placed on top of the other यानी हर सामान एक दूसरे के ऊपर ऐसे पड़ा हुआ है, अच्छे से प्रॉपरली अरेंज्ड कुछ भी नहीं है। तो जैक बताता है जो को कि पता है जो, जब अंदर जो घर था विजर्ड का वो अंदर से बहुत अनटाइडी था, सारे सामान इधर उधर बिखरे हुए थे, ढेरी बनी हुई थी सामान की, ऐसे हीप्स बने हुए थे एक के ऊपर एक, क्योंकि उनके घर में कोई क्लीनिंग लेडी नहीं थी, कोई साफ करने वाला नहीं था, इसलिए विजर्ड का हाउस अंदर से बहुत अनटाइडी था और सब चीज़ें इधर उधर मिक्स होके एक साथ पड़ी हुई थी। वाई? तो जो पूछती है क्यों, ऐसा क्यों? तो जैक बोलता है why? Because he was a wizard and a very old man. तो जैक बोलता है इसीलिए क्योंकि वो एक विजर्ड है और वो बहुत ओल्ड मैन था, वो अपने घर को साफ वाफ नहीं रखता। Will he die? तो जो पूछती है क्या वो मर जाएगा, इतना ओल्ड है तो? तो <laughs> जैक बोलता है नो, वो नहीं मरेगा। विजर्ड्स don't die, उसने बोला विजर्ड्स कभी मरते नहीं हैं। Well, he rummaged around and found an old stick called a magic wand and asked Roger Skunk what he wanted to smell like. Rummaged यानी search unsystematically and untidily, untidily through something. तो विजर्ड ने क्या किया, विजर्ड ने वो जो सारे सामान की ढेरी उसमें से गंदगी में से बहुत कुछ सामान ढूंढा और अपनी मैजिक वॉन्ड, अपनी जादू की छड़ी निकाली और रॉजर स्कंक से पूछा कि तुम्हें किस चीज जैसे स्मेल करना है। Roger thought and thought and said roses. तो रॉजर ने बहुत सोचा और फिर वो कहता है कि मेरी गंदी स्मेल निकाल के आप मुझे रोजेस, गुलाब के फूलों की तरह स्मेल करवा दो, वैसी स्मेल दे दो आप मुझे। Yes good, Joe said smugly. तो, तो जो बोलती यस गुड, हाँ ये बहुत अच्छा है कि रॉजर स्कंक अब बहुत रोजेस जैसे स्मेल करेगा। और उसने ये बहुत स्मगली कहा, यानी टू शो सेटिस्फैक्शन, वो बहुत सेटिस्फाइड थी कि चलो अच्छा है अब रॉजर स्कंक रोजेस जैसे स्मेल करेगा।
Jack fixed her with a trance-like gaze, enchanted in the wizard's elderly, irritable voice. तो जैक फिक्स्ड हर, यानी जैक अपनी बेटी को फिक्स करके एकदम घूर घूर के ऐसे देखने लगा, और ट्रांस लाइक यानी वो जैक खुद हाफ अस्लीप था क्योंकि वो थक रहा था, उसको भी नींद आ रही थी। जैक को कहानी सुना रहा था, सॉरी जो को कहानी सुना रहा था और जो सो नहीं रही थी। तो जैक उसको घूरता है ऐसे और बिल्कुल आधे नींद में हाफ अस्लीप है और उसको इंटेंटली यानी बहुत सीरियसली ऐसे घूरता है और फिर चैंट करना चालू करता है, यानी वो मंत्र पढ़ना चालू करता है जो विजर्ड ने पढ़ा, और फिर कहता है एब्रिकडैबरी होकस पू Roger Skunk how do you do roses boses pollen ear Roger Skunk you never fear bingo. तो जैक ने वो पूरा मंत्र पढ़ के सुनाया जो को, जो विजर्ड ने चैंट किया था। He paused as a rapt expression widened out from his daughter's nostril. Rapt का मतलब क्या होता है? Completely fascinated और absorbed by what one is seeing or hearing. तो जैक ने जैसे ये पूरा मंत्र पढ़ा, उसने स्टोरी कंटिन्यू नहीं की थोड़ी देर के लिए, क्योंकि वो उसको बहुत अच्छा लग रहा था अपनी बेटी का ये एक्सप्रेशन देखते हुए। उसकी जो बेटी है ना, वो एकदम ऐसे करके अपने फादर को देख रही थी कि कैसे वो उसको ये पूरा मंत्र सुना रहे हैं, और जो उसके नॉस्ट्रल्स थे यानी ये जो पोर्शन है वो ऐसे खुले रह गए थे कि मतलब क्या सुना रहे हैं वो मुझे। फोर्सिंग हर आईब्रोज अप, और उसके आईब्रोज पूरे ऊपर ऐसे चले गए थे कि मेरे फादर कौन सा मंत्र सुना रहे हैं मुझे। And her lower lip down in a wide noiseless grin, और ग्रिन यानी ऐसी हल्की फुल्की स्माइल। तो वो ऐसे सुन रही थी, ऐसे करके उसके लिप्स खुल गए थे, दांत दिखा रही थी और वो अमेज हो रही थी कि वाह क्या मंत्र सुना रहे हैं मेरे फादर मुझे। An expression in which Jack was startled to recognize his wife feigning pleasure at cocktail parties. Feigning यानी कि टू प्रिटेंड, थोड़ा बहुत दिखावा करना। तो जब ऐसा वाला जो ऐसा एक्सप्रेशन है, जब जो दिखा, जो शो कर रही थी अपने फेस पर, अपने फेस पर, तो जैक उसको देखता है और देख सोचता है कि ये तो एग्जैक्टली ऐसा एक्सप्रेशन है, ऐसा लग रहा है कि वो बिल्कुल अपनी मॉम जैसी दिख रही है। क्योंकि जब भी क्लेयर कॉकटेल पार्टीज में जैक के साथ जाया जाती थी और लोगों से ऐसे ऐसे करके मिलती थी, तो एग्जैक्टली जो ये फेस का एक्सप्रेशन है उसकी मॉम का, वैसा सेम एक्सप्रेशन जो के फेस पे आ रहा था। तो जैक सोच रहा था इसका एक्सप्रेशन तो बिल्कुल अपनी मॉम जैसे मिल रहा है, और ऑब्वियसली आईज तो दोनों की सेम ही थी, ब्लू कलर की। तो वो अपनी बेटी के फेस पे एक्सप्रेशन देखता है क्योंकि उसको वो अपनी वाइफ जैसा लगता है।
And all of a sudden he whispered, the whole inside of the wizard house was full of smell of roses. और सडनली जैक धीरे से बोलता है कि पता है पूरा जो विजर्ड का अंदर से घर था वहाँ रोजेस की फ्रेगनेंस आ गई थी। रोजेस, रॉजर फिश क्राइड। और रॉजर स्कंक की जगह गलती से वो क्या बोल देता है, रॉजर फिक, रॉजर फिश क्राइड। तो जब जैक स्टोरी सुना रहा होता है, वो सुनाते सुनाते रॉजर स्कंक की जगह गलती से रॉजर फिश बोल देता है और वो कहता है रॉजर फिश ने जैसे चिल्लाया रोजेस, वाह, मतलब मेरे अंदर से रोजेस की फ्रेगनेंस आ रही है। And the wizard said very cranky, that's, that's, that will be seven pennies. तो विजर्ड ने क्रैंकी होके यानी बहुत इरिटेटेड होके क्या बोला रॉजर स्कंक को, हाँ इसके बदले मुझे सेवन पेनीज चाहिए, यानी सात सिक्के चाहिए तुमसे। Daddy, what? Roger Skunk, you said Roger Fish. तो जो अपने फादर से बोलती है डैडी, तो डैडी बोलते हैं क्या? फिर वो बोलती है आपने रॉजर फिश बोल दिया, आपको रॉजर स्कंक बोलना था। यस स्कंक, तो वो कहते हैं हाँ हाँ skunk skunk. You said Roger Fish, wasn't that silly? तो वो अपने फादर से बोलती है आपने रॉजर फिश बोल दिया, ये कितनी सिली बात है, कितनी बुद्धू की बात, बुद्धू होने वाली बात है। Very silly of your stupid old daddy. तो वो अपनी बेटी से मस्ती करता है और वो कहता है हाँ हाँ तुम्हारे बुद्धू डैड हैं, ओल्ड हो गए इसलिए वो भूल गए और रॉजर फिश की जगह, रॉजर स्कंक की जगह उन्होंने रॉजर फिश बोल दिया। फिर वो कहते हैं वेयर वॉज I, फिर वो पूछते हैं कि मैं कहाँ था स्टोरी में। Well you know about the pennies, fate, okay Roger Skunk said. तो वो कहता है, जैक बोलता है जो को, फिर तो आगे तुम्हें पता ही है पेनीज के बारे में कि वो पेनीज ढूंढने जाएगा। तो जो कहती है हाँ हाँ बोलो। Okay Roger Skunk said but all I have is four pennies and he began to cry. तो जब विजर्ड ने सेवन पेनीज मांगे रॉजर स्कंक से तो वो रोने लग गया और वो कहता है कि मेरे पास सेवन नहीं, मेरे पास सिर्फ फोर पेनीज हैं। Joe made the crying face again. अब क्योंकि रॉजर स्कंक रो रहा था, जो ने फिर से अपना वही रोने वाला फेस बना लिया, सैड फेस बना दिया, but this time without a trace of sincerity, यानी सीरियसनेस। तो इस बार वो इतनी सीरियस नहीं थी, थोड़ा बहुत ही सैड फील कर रही थी एक्सप्रेशंस के through. This annoyed Jack. Downstairs some more furniture rumbled. तो अभी वो फिर से वैसा फील कर रही थी कि अरे रॉजर स्कंक रो रहा है, अपने एक्सप्रेशन भी चेंज कर, कर रही थी फेस पे। ये देख के जैक बहुत ज़्यादा अनॉयड हो गया, यानी कि एंग्री हो गया, उसको गुस्सा आने लगा। क्यों? क्योंकि वो इतनी देर से कोशिश कर रहा है उसको सुलाने की, स्टोरी सुनाने की, लेकिन वो तो एक्साइटेड है, अपने फेशियल एक्सप्रेशंस बार बार चेंज कर रही है, यानी उसको बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही है। और नीचे क्लेयर काम कर रही थी, पेंट कर रही थी, तो उस वजह से सारा फर्नीचर रंबल हो रहा था, यानी कंटिन्यूसली साउंड भी आ रहा था और वो सो भी नहीं रही थी जो, तो जैक को थोड़ा सा गुस्सा भी आ रहा था।
Claire shouldn't move heavy things. She was six months pregnant. It would be their third. तो यहाँ पे हमें बताया जा रहा है स्टोरी में कि जैक बता रहा है कि जो उसकी वाइफ क्लेयर है, she is six months pregnant और वो उनका थर्ड बेबी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पहली जो थी, दूसरा बॉबी एंड थर्ड जो क्लेयर अभी एक्सपेक्ट कर रही है। So the wizard said, oh very well, go to the end of the lane and turn around three times. तो विजर्ड ने अब रॉजर स्कंक को रास्ता बताया जहाँ से उसको बचे हुए वो थ्री पेनीज मिलेंगे। तो बोलता है ठीक है तुम लेन यानी एक लंबे से रास्ते तरफ यहाँ पे जाना, तीन बार टर्न अराउंड करना यानी गोल गोल घूमना, and look down the magic well, वहाँ पे तुम्हें तुम्हें एक जादुई कुआँ मिलेगा, मैजिक वेल मिलेगा और वहीं तुम्हें तुम्हारे तीन पेनीज मिलेंगे। हरी अप। फिर वो कहता है रॉजर स्कंक से कि जल्दी जाओ। So Roger Skunk went to the end of the lane and turn around three times and there in the magic well there were three pennies. तो रॉजर स्कंक ने एग्जैक्टली वैसे ही किया, वो गया वहाँ लेन के उधर, मैजिक वेल मिला, तीन चक्कर लगाए उसने और जब देखा अंदर तो उसको तीन पेनीज वहां पर मिल गए। So he took them back to the wizard and was very happy and ran out into the woods. तो बस वो तीन पेनीज ले जाके उसने विजर्ड को दिए। रॉजर स्कंक बहुत खुश हो गया और फिर जंगल की तरफ अपने घर की तरफ वापस भाग गया। And all the other little animals gathered around him because he smelled so good. और इस बार जब वो जंगल में गया अपने घर की तरफ तो सारे लिटिल एनिमल्स उससे दूर नहीं भागे, सब उसके पास गैदर हो गए यानी इकट्ठा होकर खड़े हो गए क्योंकि उसके अंदर से बहुत अच्छी रोजेस की फ्रेगनेंस आ रही थी, खुशबू आ रही थी। And then and they played tag, baseball, football, basketball, lacrosse, hockey, soccer and pickup sticks. और फिर सबने रॉजर स्कंक के साथ बहुत सारे अलग अलग इस तरीके के गेम्स खेले जो अभी मैंने आपको बताए। व्हाट्स पिकअप स्टिक्स? तो अब जो पूछती है ये पिकअप स्टिक्स कौन सा गेम है, तो जो तो जैक बताता है it's a game you play with sticks. तो बताता है कि एक ऐसा गेम जिसमें आप स्टिक्स ऐसे डंडियों से खेलते हो, like the wizard's magic wand. तो जो पूछती है ये वैसी स्टिक्स होती हैं जैसे विजर्ड की मैजिक वॉन्ड होती है यानी कि जादू स्टिक, वैसी स्टिक्स होती है। तो जैक बोलता है काइंड ऑफ, हाँ कह सकती हो तुम वैसी। And they played games and laughed all afternoon and then it began to get dark and they all ran home to their mommies. तो जैक बताता है कि फिर बहुत देर तक रॉजर स्कंक ने सारे एनिमल्स के साथ खेला, फिर रात होने लगी तो फिर सारे एनिमल्स भाग के अपनी मॉमीज के पास घर चले गए। Jo was starting to fuss with her hands and look out of the window at the crack of day that showed under the shade. अब जो क्या कर रही थी, फस कर रही थी यानी मूव इन एक्साइटमेंट। वो बेड पे इधर उधर बहुत एक्साइटेड हो रही थी स्टोरी सुन के। एंड क्रैक ऑफ डे का मतलब क्या होता है, the light coming from the crack of the curtain. तो जो खिड़की के पर्दों में से जो लाइट आ रही थी उसमें और जो लाइट आ रही थी विंडो से बहुत ज़्यादा उसमें वो शाइन कर रही थी, उसका चेहरा ग्लो कर रहा था, बहुत एक्साइटेड थी, यानी सोने की अभी भी कोई आसार नहीं थे जो के। She thought the story was all over. क्यों वो इतनी एक्साइटेड फील करी थी? क्योंकि उसको लगा कि ये स्टोरी खत्म हो गई, वो रोजेस की फ्रेगनेंस मिल गई उसको और सब हैप्पी हैप्पी हो गया। लेकिन Jack didn't like women when they took anything for granted. He liked them apprehensive, hanging on his words. Apprehensive का मतलब क्या होता है? Fearful that something bad or unpleasant will happen. डरें, जो लोग डरें कि कुछ गलत हो सकता है उसे हम एप्रीहेंसिव कहते हैं। तो जो क्या इधर उधर एक्साइटेड हो रही थी क्योंकि उसको लगा कि स्टोरी खत्म हो गई। ये चीज़ उसने खुद से अज्यूम कर ली कि स्टोरी खत्म हो गई। जैक ने तो उसको अब तक नहीं बोला कि स्टोरी खत्म हो गई बेटा। तो ये देख के जैक को थोड़ा सा गुस्सा आ रहा था अंदर ही अंदर, क्योंकि जैक एक ऐसा पर्सन था कि उसको वो लेडीज, वो औरतें बिल्कुल नहीं अच्छी लगती थी जो खुद से चीज़ें अज्यूम कर लें और उनको किसी बात का डर ना लगे। और वो चाहते, वो चाहता था कि जो घर की लेडीज़ हैं वो ऐसी रहें जो जैक के वर्ड्स पे हैंग करें, यानी जैक के बोलने का वेट करें। अब ऑब्वियसली उसको अंदर ही अंदर गुस्सा आ रहा था, बट वो छोटी अपनी बच्ची जो को ये सब नहीं बोल पाया। Now Jo, are you listening? वो कहती है यस। तो अभी स्टोरी खत्म नहीं हुई, जैक कंटिन्यू करता है और कहता है जो सुनो। फिर वो कहती है yes, because this is very interesting. Roger Skunk's mommy said, what's that awful smell? तो जो कहती है कि हाँ हाँ मैं सुनूंगी क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी चल रही है और मैं तो सुनूंगी। तो रॉजर स्कंक की मॉमी कहती है what's that awful smell? Awful यानी वेरी बैड। तो जैसे ही रॉजर स्कंक घर जाता है उसकी मॉमी कहती है कि गंदी स्मेल किस चीज की आ रही है? What? And Roger Skunk said, तो जैसे ही जो ने सुना कि रॉजर स्कंक की मॉमी उसको बोल रही है कि तुम में से गंदी किस चीज की स्मेल आ रही है, तो जो कहती है व्हाट, उसको ये गंदी स्मेल लग रही है, ये रोजेस की स्मेल है, ये सबसे बेस्ट स्मेल होती है। And Roger Skunk said it's me mommy, I smell like roses. तो रॉजर स्कंक ने अपनी मॉमी को बोला कि मॉम ये मैं हूँ और मेरे अंदर से वो पुरानी गंदी वाली स्मेल नहीं आती, अब मेरे अंदर से रोजेस की स्मेल आती है। And she said who made you smell like that? और वो पूछती है तुम्हें इस तरीके की स्मेल किसने दी, किसने तुम्हें ऐसे बनाया? And he said the wizard. तो उसने बोला मुझे विजर्ड ने ऐसा बनाया। And she said well of all the nerve. Of all the nerve मतलब a phrase that a phrase that describes anger and shock. एक ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और आपको शॉक लग जाता है। तो वो कहती है वेल, अच्छा तुम्हें विजर्ड ने ऐसा बनाया, you come with me, we are going right back to that very awful wizard. तो वो कहती है तुम चलो मेरे साथ अभी अभी रॉजर स्कंक, हम अभी, मैं अभी अभी उसको बताती हूँ चल के कि तुमने, कि उस विजर्ड ने तुम्हें, तुम्हें ऐसा क्यों बनाया।
Jo sat up, her hands dabbling in the air with genuine fright. Dabbling यानी कि मूव करना और फ्राइट यानी कि a sudden intense feeling of fear. तो जैसे ही उसको रॉजर स्कंक की मम्मी ने उसको बोला कि चलो तुम मेरे साथ अभी अभी बताती हूँ मैं उस विजर्ड को जिसने तुम्हारी स्मेल चेंज करी है, तो जो उठ के बैठ गई और उसके हाथ ऐसे शेक होने लगे कि अब क्या होगा आगे स्टोरी में। But daddy, then he said about the other little animals run away. फिर वो अपने डैड से बोलती है कि उसको बताना चाहिए था ना अपनी मम्मी को, रॉजर स्कंक को, कि मेरी पुरानी वाली गंदी स्मेल की वजह से सारे बच्चे, सारे एनिमल्स मुझसे दूर भागते हैं। Her hands skittered off into the underbrush. Skittered यानी कि move lightly and quickly. Underbrush यानी जो शीट कवर्स, जो ओढ़ने वाली चादर उसने पहन रखी थी, तो चादर के अंदर उसके हाथ ऐसे मूव कर रहे थे क्योंकि उसको गुस्सा आ रहा था मॉमी के ऊपर। कौन सी मॉमी? रॉजर स्कंक की मॉमी के ऊपर। ऑल राइट ही सेड, तो कहता है, तो जैक कहता है हाँ ठीक है। फिर वो कहता है but mommy all the other animals run away and she said I don't care. तो जैक बताता है कि हाँ हाँ ठीक है, रॉजर स्कंक ने बताया अपनी मॉमी को कि मॉमी सारे बच्चे मुझसे, सारे एनिमल्स मुझसे दूर भागते हैं। तो मॉमी कहती है I don't care, मुझे इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। You smell the way a little skunk should have, and I'm going to take you right back to the wizard. And she took an umbrella, went back with Roger Skunk and hit the wizard right over the head. तो उसकी मम्मी कहती है पर मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारे अंदर से एग्जैक्टली वैसी ही स्मेल आनी चाहिए जैसे स्कंक्स के अंदर से आती है, हम लोगों के अंदर से रोजेस की स्मेल नहीं होती। और उसी वक्त रॉजर स्कंक की मम्मी ने अपनी अम्ब्रेला स्टिक उठाई, विजर्ड के पास गई और उसको सर पे दे मारी बहुत जोर से। No, Joe said and put her hand out to touch his lips, yet even in her agitation did not quite dare to stop the source of truth. Agitation यानी जो's रिवोल्ट। तो जैसे ही जैक ने बताया कि रॉजर स्कंक की मॉमी ने उसको विजर्ड को हिट किया अम्ब्रेला से, वो कहती है नो, ऐसा नहीं हो सकता। उस वो रिवोल्ट कर रही थी, यानी इस चीज़ के खिलाफ थी कि मॉमी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, उसको गुस्सा आ रहा था। तो उसने अपना हाथ लेके अपने फादर के लिप्स पे ऐसे रख दिया और मुंह बंद करने की कोशिश करी अपने फादर की कि मत बोलो कि उसने मारा, क्योंकि उसको गलत लग रहा था जो को ये सब। यस, तो लेकिन फिर भी वो उनको चुप नहीं करा पाई क्योंकि उसके अंदर डेयर, उसके अंदर हिम्मत नहीं थी अपने फादर को चुप कराने की।
ठीक है। सो बच्चों, मैंने यह जो चैप्टर है यहाँ टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। यहाँ हमारा पार्ट वन खत्म होता है। हम स्टार्ट करने वाले हैं class 12th की जो आपकी सप्लीमेंट्री बुक विस्ताज है उसका chapter should wizard hit mommy का पार्ट टू Explanation. अगर आपने हमारा पार्ट वन नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और पार्ट वन देख के आइए, क्योंकि आज हम पार्ट टू स्टार्ट कर रहे हैं। मैं एक छोटा सा ओवरव्यू दे देती हूँ कि पार्ट वन में क्या हुआ था। पार्ट वन में ऐसा हुआ था कि जैक है एक फादर, वो अपनी बेटी जो को नींद कराने के लिए, नैप्स दिलाने के लिए, सुलाने के लिए रोज स्टोरी सुनाता है और स्टोरी हमेशा सेम ही होती थी। यानी कि एक रॉजर स्कंक, एक रॉजर करके हीरो होता था जो कभी फिश होता था, कभी स्क्विरल होता था, और इस बार जो वो स्टोरी सुना रहे थे वो थे रॉजर स्कंक। स्कंक एक एनिमल होता है जो कैट जैसा दिखता है, ब्लैक कलर का। अब उनकी स्टोरी यूजुअली ऐसी होती थी कि रॉजर को कोई प्रॉब्लम होती थी, वो आउल के पास जाता था, आउल उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कराने के लिए कहता था विजर्ड के पास जाओ, और विजर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करके बदले में कुछ पेनीज यानी कुछ पैसे ले लिया करता था। अब रॉजर स्कंक की प्रॉब्लम ये थी कि उसमें से बहुत गंदी स्मेल आती थी और सारे दूसरे एनिमल्स उससे दूर भागते थे। वो बहुत रोता था इस प्रॉब्लम से, तो वो आउल के पास गया अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। आउल ने इसको भेजा विजर्ड के पास यानी जादूगर के पास। तो विजर्ड ने उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और उसको रोजेज यानी कि खुशबूदार गुलाब के फूलों की स्मेल दे दी और उसके बदले में उससे उसने सेवन पेनीज लिए। अब जो सारे फ्रेंड्स हैं उसके साथ खेलते हैं, कोई दूसरा एनिमल्स उससे दूर नहीं भागते। रॉजर स्कंक बहुत खुश हो जाता है और जब वो घर जाता है उसकी मम्मी से बताता है कि मेरे अंदर अब रोजेस की स्मेल आ गई, तो उसकी मम्मी बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि तुम अभी मेरे साथ चलो, मैं अभी अप, उस विजर्ड को अपनी अम्ब्रेला स्टिक से हिट करूँ, करूँगी जिसने तुम्हें चेंज किया। और मदर ने ऐसा किया भी रॉजर की। अब क्या होता है, ये बात सुन के जो जो होती है वो बहुत गुस्सा हो जाती है, क्योंकि वो चाहती है कि मॉमी को यानी कि रॉजर स्कंक की मॉमी को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उसके अंदर तो कितनी अच्छी फ्रेगनेंस आ गई। उसने विजर्ड को हिट क्यों किया और वापस से उसको वो ऐसा बदबूदार स्मेली सा रॉजर स्कंक बना दिया। तो यहाँ तक हमने कवर किया था अपने चैप्टर नंबर पार्ट नंबर वन में। अब हम कवर करेंगे आगे की स्टोरी पार्ट टू में। सो लेट्स कंटिन्यू। तो जब जो ने ये बात सुनी तो उसके फादर उसको स्टोरी सुना रहे थे, तो वो अपने फादर का मुंह बंद करने की कोशिश कर रही थी कि ये मत बोलो कि रॉजर स्कंक की जो मम्मी है उसने विजर्ड को मारा, लेकिन फिर भी वो मुंह नहीं बंद कर पाई अपने फादर का, क्योंकि वो डरती थी अपने फादर से कि कहीं मुझे चिल्ला ना दे। फिर आगे हम पढ़ेंगे inspiration came to her. Inspiration यानी कि to become motivated with something. अब वो बहुत मोटिवेटेड हो गई, बहुत इंस्पायर्ड हो गई। फिर वो कहती है, फिर फिर आगे स्टोरी है, then the wizard hit her on the head and did not change that little skunk back. तो अब क्या बोलती है जो अपने फादर से, फिर बताऊं क्या हुआ फादर। अब विजर्ड आया, विजर्ड ने बहुत जोर से हिट किया मॉमी को उसके हेड पे, और स्कंक की, रॉजर स्कंक की जो रोजेस वाली स्मेल थी वो उसने चेंज नहीं करी।
तो फादर कहते हैं नो। फादर बोलते हैं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। The wizard said okay and Roger Skunk did not smell of roses any more. तो विजर्ड, तो फादर कहते हैं कि विजर्ड ने ऐसा कुछ नहीं किया। जो विजर्ड ने बोला ओके, जैसा उसकी मम्मी ने बोला उसने वैसा किया और उसकी स्मेल चेंज करके रोजेस से वापस वो पुरानी गंदी सी स्मेल दे दी रॉजर स्कंक को। He smelled very bad again, और फिर से उसके अंदर से गंदी सी स्मेल आने लगी। But the other little um om um um, तो ये बात सुन के बहुत डिस्टर्ब हो गई। कौन? जो। और वो ऐसे कहती है हाँ पर वो दूसरे एनिमल्स भागते, अपनी आधी अधूरी बात कहने लगी अपने फादर से। John, it's daddy story, shall daddy not tell you any more stories? तो डैडी बोलते हैं जॉन, यानी ये मेरी डैडी की स्टोरी है, अगर तुम ऐसे पूछोगी तो डैडी फिर तुम्हें आगे और स्टोरी नहीं सुनाएंगे। Her broad face looked at him through sifted light astounded. तो उसका जो बड़ा सा चबी चीक्स थे, चबी फेस था, वो बेचारा वो ऐसे घूर घूर के अपने फादर को देख रही थी और सिफ्टेड लाइट यानी जितनी भी कर्टन से धूप आ रही थी छन के उसके फेस पे, उस वो पूरी धूप में चेहरा उसका फेस ऐसे बेचारा बेचारो जैसे वो खड़ी हो गई थी और एस्टाउंड थी, यानी काफ़ी शॉक्ड थी कि बेचारा रॉजर स्कंक वापस से अपनी पुरानी गंदी स्मेल में आ गया और ये सब किसकी वजह से हुआ? उसकी मॉमी की वजह से हुआ। This is what happened then. Roger Skunk and his mommy went home and they heard woo woo woo, and it was the choo-choo train bringing Daddy Skunk home from Boston. तो जैक अपनी स्टोरी कंटिन्यू करता है और कहता है फिर ऐसा हो गया और फिर रॉजर स्कंक और उसकी मॉमी घर चले गए और वहां पे उनको वू वू और चू चू ऐसी ट्रेन की आवाज आई और ट्रेन में से घर कौन आया? रॉजर स्कंक के फादर आए बॉस्टन से। बॉस्टन क्या है? एक सिटी है यूएसए में। And they had a lima beans, celery, liver, mashed potatoes and pie oh my for dessert. और फिर रॉजर स्कंक, उसकी मॉमी और उसके डैडी ने सबने मिलके क्या खाया? लीमा बीन्स खाई। लीमा बीन्स क्या होते हैं? ऐसे बीन्स होती हैं, एडिबल बीन्स होती हैं वाइट कलर की, वो खाए। सेलरी खाई, यानी कि स्मॉल कल्टीवेटेड प्लांट्स, ऐसे पेड़ पत्ती पत्तियां जो छोटी छोटी लीव्स होती हैं वो खाई। सैलेड में यूजुअली हम ये यूज़ करते हैं। लिवर यानी किसी जानवर का, किसी एनिमल का लिवर खाया उन्होंने। मैश्ड पटेटोज यानी बिल्कुल मैश करे हुए आलू खाए उन्होंने। और पायोमाई नाम का ये डेजर्ट खाया, यानी कि स्वीट डिश खाई सबने मिलके। And when Roger Skunk was in bed, Mommy Skunk came and hugged him and said he smelled like her little baby skunk again and she loved him very much. फिर जब सोने का टाइम आया तो रॉजर स्कंक की मॉमी ने रॉजर स्कंक को बहुत ज़ोर से हग किया और उसको बहुत प्यार किया, बहुत लव किया और कहा दैट्स लाइक माई बॉय, अब तुम वापस मेरे पुराने रॉजर स्कंक वाले स्मेल वाले बेबी बन गए हो।
And that's the end of the story. और फिर जैक बोलता है और अब यहाँ पे स्टोरी खत्म होती है। बट डैडी व्हाट? तो जो कहती पर डैडी, तो डैडी कहते हैं क्या? Then did the other animals run away? तो वो पूछती कि अब वापस से उसके अंदर पुरानी स्मेल आ गई तो वो दूसरे एनिमल्स उससे दूर भागने लगे। तो डैडी कहते हैं no, because eventually they got used to the way he was and did not mind it at all. Eventually यानी कि इन दी एंड, फाइनली। तो डैडी कहते हैं नहीं, आखिरी में फाइनली सारे एनिमल्स को यूज टू हो गए रॉजर स्कंक के, यानी उनको आदत पड़ गई रॉजर स्कंक की, और फिर सब लोग उसके साथ नॉर्मली खेलते थे, कोई दूर नहीं भगता था उससे। व्हाट्स इवेंचुअलिटी? अब जो पूछती है ये इवेंचुअलिटी क्या है। अब जैसे पिछली सेंटेंस में मैंने आपको बताया था कि जैक ने बोला इवेंचुअली सब हैबिचुअल हो गए थे, तो इवेंचुअली जो वर्ड है उसको जो, क्योंकि छोटी बच्ची है, मिस प्रोनाउंस कर रही है और कह रही है इवेंचुअलिटी। तो डैडी उसकी बात समझ गए कि ये क्या बोलना चाह रही है, और फिर वो कहते हैं इन अ लिटिल वाइल, यानी कुछ समय बाद। उन्होंने उसको इवेंचुअली का मीनिंग बताया अपनी बेटी को। That was a stupid mommy. तो जो बहुत गुस्सा होती है और कहती है कि उसकी मॉमी कितनी स्टूपिड है, यानी अपने बच्चे की इतनी अच्छी फ्रेगनेंस उसने ख़त्म करवा दी। It was not, he said with rare emphasis and believed from her expression that she realized he was defending his own mother to her or something as odd. Rare यानी कि not occurring very often, यानी जो चीज़ बहुत रेयर है, बहुत कम बार होती है। एम्फेसिस यानी कि special value given to someone, जब आप किसी को स्पेशल वैल्यू दे रहे हो। तो जैसे ही जो ने बोला कि वो कितनी स्टूपिड मॉमी थी, तो डैड ने बोल डैड ने कहा नहीं, वो नहीं थी, और उन्होंने ऐसा एक्सप्रेशन दिया जो बहुत रेयरली जैक के फेस पे आता है, और वो रॉजर स्कंक की मॉमी को बहुत वैल्यू देने लगे और कहने लगे कि नहीं, उसने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, वो बिल्कुल सही मॉमी थी। तो जो सोचती है कि मेरे फादर रॉजर स्कंक की मॉमी को ऐसे सपोर्ट कर रहे हैं जैसे वो अपनी मॉमी को सपोर्ट कर रहे हैं। Now I want you to put your big heavy head in the pillow and have a good long nap. तो अब जैक बोलता है और अब स्टोरी ख़त्म हो गई है, अब मैं चाहता हूँ कि तुम अपना बड़ा सा भारी सा सर अब पिलो पे रखो और लंबी नींद में सो जाओ, क्योंकि उसने अब स्टोरी भी सुना दी और जो अब तक नहीं सोई थी। He adjusted the shade so not even a crack of day showed and tiptoed to the door in the pretense that she was already asleep. Tiptoed यानी कि वॉक क्वाइटली, बिल्कुल पैर दबा दबा के चलना। तो जैक ने क्या किया, उसने सारे कर्टन्स अच्छे से एडजस्ट के लिए कर लिए ताकि बाहर की सनलाइट की एक डॉट भी अंदर ना आए और जो सो जाए। वो पैर दबा दबा के चुपचाप दरवाजे की तरफ गया और प्रिटेंस किया, यानी कि अटेम्प्ट किया कि उसको पता था जो सोई नहीं है, लेकिन फिर भी उसने अटेम्प्ट किया कि जो को ये लगे कि जैक को लग रहा है कि मैं सो गई हूँ, और वो चुपचाप धीरे से दरवाजे के पास चला गया और ऐसा ऐसा प्रिटेंड किया कि जो सो गई है। But when he turn she was crouching on top of the covers and staring at him. Crouching यानी कि क्रॉलिंग वहीं पे। तो जैसे ही दरवाज़ा बंद करते वक्त जैक ने टर्न करके देखा तो जो अभी भी वहीं पे चादर के ऊपर क्रॉल कर रही थी और सोई नहीं थी। Hey, get under the covers and fall fast asleep, Bobby's asleep. तो जैक ने बोला उसको कि जल्दी से तुम सो जाओ और जल्दी से चादर पहनो अपनी, ओढ़ो जल्दी और जल्दी से सो जाओ, तुम्हारा छोटा भाई बॉबी कब का सो चुका है और तुम भी सो जाओ। She stood up and bounced gingerly on the springs. Gingerly क्या होता है? इन अ केयरफुल मैनर। वो उठ गई और धीरे से उसने बाउंस करके खड़ी हो गई उस कहाँ पे? स्प्रिंग्स पर। स्प्रिंग्स यानी कि मैट्रेसेस, गद्दों पर धीरे से वो उठ के खड़ी हो गई। डैडी what? फिर वो कहती है डैडी, तो वो गुस्से में कहता है क्या अब और क्या कहना है तुम्हें? फिर वो कहती है जो tomorrow I want you to tell me the story that that the wizard took magic wand and hit the mommy. Her plump arms chopped forcefully right over the head. तो फिर वो खड़ी होती है और वो कहती है अपने डैड से कि डैडी मैं चाहती हूँ कि कल आप मुझे एक दूसरी स्टोरी सुनाओ और उस स्टोरी में ऐसा होना चाहिए कि जो विजर्ड है उसने अपनी मैजिक वॉन्ड यानी जादू की छड़ी से मॉमी को उसके हेड पे जोर से हिट किया, क्योंकि रॉजर स्कंक की मॉमी ने गलत काम किया था। और उसने ये एक्शन भी करके बताया अपने डैडी को, ऐसे करके प्लम्प आर्म्स यानी मोटे मोटे आर्म्स उसने ऐसे करके भी दिखाया कि ऐसे मारना चाहिए विजर्ड मॉमी को। No, that's not the story. The point is that that the little skunk loved his mommy more than he loved all the other little animals. तो डैड ने बोला नहीं, मैं तुम्हें ऐसी कोई स्टोरी नहीं बताने वाला। क्यों? क्योंकि मॉमी अपने बच्चे को जो स्कंक था उसको बहुत लव करती थी और स्कंक भी अपनी मॉमी को बहुत लव करता है और स्कंक अपनी मॉमी को सबसे ज़्यादा लव करता है। कंपेयर करें अगर दूसरे एनिमल से तो वो अपनी मॉमी को उनसे ज़्यादा लव करता है। एंड मॉमी को पता है कि उसके बच्चे के लिए, स्कंक के लिए क्या सही है और क्या गलत है। No, tomorrow you say he hit that mommy, do it. तो जैक जो कहती है नहीं, आप प्रॉमिस करो कि कल आप मुझे बताओगे ऐसी स्टोरी जिसमें मॉमी को हिट किया है विजर्ड ने, और आप प्रॉमिस करो मुझसे। वो अपने डैड से ऐसे इंसिस्ट करती है। She kicked her legs up and sat down on the bed with a great heave and complaint of springs as she had done hundreds hundreds of times before. Except this time she did not laugh. Heave यानी produce a sigh, यानी ऐसे करना।
इस तरीके से जब गुस्से में आ जाते हैं तो उसने गुस्से में अपने पैर उछाले ऊपर की तरफ और धम करके बैठ गई कहाँ पे, गद्दे पे, और ऐसे किया, हम्म, इस तरीके से किया। कंप्लेंट ऑफ स्प्रिंग्स यानी गद्दों के अंदर जो स्प्रिंग्स होते हैं वो जोर से उनकी आवाज आई। इस तरीके से जब भी गुस्सा हो जाती थी मस्ती में मजाक में जो, तो वो ऐसा करती थी। लेकिन इस बार वो बिल्कुल भी नहीं हंस रही थी, क्योंकि वो हंस भी नहीं थी, यानी वो बिल्कुल सीरियस थी, बहुत गुस्सा थी वो रॉजर स्कंक की मॉमी पर, मॉमी पर चाहती थी कि उसके फादर कल उसको एक नई स्टोरी बताएं जिसमें विजर्ड रॉजर स्कंक की मॉमी को जोर से हिट करे उसके हेड पे। से it daddy, वो कहती है बोलो डैडी कि हाँ आप मुझे सुनाओगे। Well we'll see, now at least have a rest, stay on the bed. तो डैडी अब थक गए, डैडी कहते हैं हाँ हाँ चलो देखेंगे कल, पर अभी थोड़ी देर रेस्ट करो और सो जाओ। You are a good girl, और तुम कितनी अच्छी बच्ची हो। He closed the door and went downstairs, और कमरे का दरवाजा बंद करके वो नीचे चले गए उसके dad. Claire had spread the newspapers and opened the paint can and wearing an old shirt of his on top of her maternity smock was stroking the chair rail with a dipped brush. Maternity smock क्या होता है? A dress worn by ladies who are expecting a baby. ये जो ड्रेस आप देख रहे हो ऐसी लूज सी, इसको मटर्निटी स्मॉक कहते हैं। और ये वो ड्रेस होती है जो यूजुअली प्रेग्नेंट लेडीज पहनती है कि तब, क्योंकि बहुत लूज होती है और कंफर्टेबल होती है। तो जैसे ही जैक नीचे आया, उसकी वाइफ क्लेयर ने कुछ न्यूज़पेपर्स ऐसे बिछा के रखे थे और पेंट के कैन यानी पेंट के बॉक्सेस ढक्कन खोल के रखे थे, और उसने एक मैटरनिटी स्मॉक पहन के रखा था जिसके ऊपर उसने अपने हस्बैंड जैक की कोई ओल्ड टी शर्ट पहन के रखी थी ताकि पेंट में उसकी ड्रेस खराब ना हो जाए। और वो क्या कर रही थी, वो चेयर रेल यानी चेयर का जो हैंड रेस्ट होता है ना जिस पे अपन ऐसे हाथ रखते हैं, उसको स्ट्रोक कर रही थी, यानी जेंटली धीरे धीरे पेंट कर रही थी। Above him footsteps vibrated and he called, John, shall I come up there and spank you? तो अभी आधी सीढ़ी ही पहुंचा था जॉन नीचे की तरफ और उसको ऊपर पैरों के चलने की आवाज आ रही थी, यानी कि जो अभी तक सोई नहीं थी और घूम रही थी रूम में। तो नीचे से फादर ने चिल्लाया कि जॉन, क्या मैं अभी ऊपर आऊं और तुमको स्पैंक करूं, यानी कि एक थप्पड़ लगाऊं, तुम सोई नहीं अभी तक। द फुटस्टेप्स हेजिटेटेड, तो जैसे ही जो ने अपने फादर की आवाज़ सुनी वो हेजिटेट हो गई, यानी घबरा गई और वो चुपचाप जाके सो गई। That was a long story, Claire said. तो क्लेयर उसकी वाइफ बोलती है अपने हस्बैंड से कि कितनी लंबी कहानी सुना रहे थे तुम जैक जो को, कितनी लंबी स्टोरी सुनाई तुमने, काफ़ी देर लग गई तुम्हें नीचे आने में।
The poor kid, he answered, and with utter weariness watched his wife labour. Weariness यानी कि एक्सट्रीम टायर्डनेस, जो बहुत थक जाता है। तो जैक कहता है द पुअर किड, बेचारी बच्ची, वो सोना भी नहीं चाहती, पर फिर भी मैं उसको ज़बरदस्ती ऊपर सुला के आया हूँ। और वो बहुत थकी हुई हालत में अपनी वाइफ को पेंट करते हुए, घर के लकड़ी के सामान को पेंट करते हुए देखता है। The wood work, a cage of mouldings and rails and baseboards all around them was half old tan and half new ivory, and he felt caught in an ugly middle position. तो उसने देखा जितने भी लकड़ी के सामान थे, मोल्डिंग्स थी, रेल्स थी, बेसबोर्ड्स थी, सब उसके आसपास फैला हुआ था, जिनमें से कुछ हाफ ओल्ड टैन थी यानी कि लाइट ब्राउन कलर की थी, यानी कि अभी भी पुरानी थी, और कुछ हाफ न्यू आइवरी थी यानी वाइट कलर की, यानी कि कुछ वाइट कलर से अभी तक आधी अधूरी पेंट करके रख ली थी क्लेयर ने, और कुछ वुड वर्क अभी भी पेंट करना बचा था, इसलिए वो अभी भी ब्राउन ओल्ड कलर का था। और जब उसने देखा तो जैक को थोड़ा अजीब फील हुआ, वो अपने आप को एक मिडिल पोजीशन में पाया, यानी कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं कैसे रिएक्ट करूं। As and though he was well felt his wife's presence in the cage with him, he did not want to speak with her, work with her, touch her, anything. तो उसकी वाइफ तो नॉर्मली उससे बात कर रही थी, लेकिन उसको कहीं ना कहीं अपनी वाइफ से थोड़ी इरिटेशन हो रही थी। वो ना उससे बात करना चाह रहा था, ना उसके साथ उसकी हेल्प करवाना चाह रहा था, ना उसके साथ कोई काम कराना चाह रहा था, ना वो उसको टच करना चाह रहा था, कुछ नहीं, बस उसको अपनी वाइफ से कहीं से कहीं कुछ इरिटेशन हो रही थी। तो हम ये कह सकते हैं कि माइट बी अभी अभी ऊपर से वो अपनी बेटी जो को एक स्टोरी सुना के आया है, जिसमें उसने जो का रिएक्शन देखा कि कैसे वो डेस्परेटली रॉजर स्कंक की मॉमी को हिट करना चाहती थी। तो क्योंकि जैक को शायद ये लग रहा है कि जो अपनी मॉमी क्लेयर को पसंद नहीं करती, इसीलिए वो शायद रॉजर स्कंक की मॉमी को भी पसंद नहीं करी और इतने स्ट्रॉन्ग इमोशंस एक्सप्रेस कर रही है कि उसको भी हिट करे विजर्ड। यस, तो ये सब देख के शायद जैक इन्फ्लुएंस्ड हो गया है और इसीलिए वो अपनी डॉटर की मदर यानी जो की मदर जो उसकी वाइफ है क्लेयर, शायद उससे चिढ़ रहा है, पसंद नहीं कर रहा, शायद इन्फ्लुएंस हो गया है वो जो के रिएक्शन से और शायद इसलिए थोड़ी देर के लिए ऐसा बिहेव कर रहा है। बात करने वाले हैं क्लास 12th की जो आपकी विस्टर्स बुक है उसका chapter 5 should wizard hit mommy की डिटेल्ड summary और कुछ important question and answers. So let's begin with the summary. The story Should Wizard Hit Mommy, written by John Updike, revolves around the conflicting views of a child and a parent. तो ये जो स्टोरी है should wizard hit mommy किसने लिखी है? जॉन अपडाइक, ये इसके ऑथर है।
और इसमें कंफ्लिक्टिंग व्यूज हैं चाइल्ड और पेरेंट के, यानी कि एक फादर जिसका नाम है जैक अपनी बेटी जो को कुछ स्टोरी बताता है और स्टोरी में जैक को लगता है कि ये चीज़ सही है और जो को लगता है कि ये चीज़ सही नहीं है, तो दोनों उस चीज़ पे आर्ग्यू करते हैं और बच्ची उस पर गुस्सा करती है कि नहीं ऐसा नहीं, ऐसा होना चाहिए। तो कंफ्लिक्टिंग व्यूज़ यानी कि पेरेंट्स कुछ डिफरेंट सोचते हैं और बच्चे कुछ डिफरेंट सोचते हैं, दोनों के व्यूज़ में कंफ्लिक्ट है। ओके, और चाइल्ड और पेरेंट के बीच में व्यूज़ का जो कॉन्फ्लिक्ट है यानी बहस है, उसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में। Parents express their own expectations. Parents हमेशा क्या करते हैं, एक्सपेक्टेशंस कराते हैं बच्चों से, यानी कि हम तुमसे ये उम्मीद करते हैं, अपनी उम्मीदें बांध के रखते हैं हमेशा बच्चों से। They desire that their children should grow up as per their expectations. और ये एक्सपेक्टेशंस करने के बाद वो ये उम्मीद करते हैं कि बच्चे एग्जैक्टली वैसे ही करें जैसा पेरेंट्स ने एक्सपेक्ट किया हुआ है उनसे। However, children have their own ambitions and aspirations. लेकिन अगर देखें तो बच्चों के खुद के अपने एम्बिशंस यानी लाइफ में गोल्स और एस्पिरेशंस यानी कुछ अपनी इच्छाएं भी होती हैं। और बस इसी पॉइंट पे जब पेरेंट्स एक्सपेक्ट करने लगते हैं और बच्चे कहीं ना कहीं अपने एम्बिशंस और एस्पिरेशंस की वजह से खड़े नहीं उतरते पेरेंट्स के एक्सपेक्टेशंस पर, यही होता है कन्फ्लिक्ट, यही बहस और प्रॉब्लम छिड़ जाती है पेरेंट्स और बच्चों के बीच में। तो मेरे ख्याल से दोनों को थोड़ा थोड़ा एडजस्ट करके ये लाइफ की गाड़ी को चलाना पड़ेगा। ओके, आगे पढ़ते हैं कि चैप्टर किस बारे में था। तो जो फादर था Jack, Jack used to tell his little daughter Jo bedtime stories. When she grew a little older, she began to ask a number of questions. For some time, Jack was not able to invent new stories. Thus, the basic story was the same, but this hero changed. तो जैक क्या करता था, अपनी छोटी बेटी जो को बेड टाइम स्टोरीज बताता था ताकि वो सो जाए, इसलिए उसको स्टोरीज बनाता था। कुछ टाइम तक उसने वही वही स्टोरीज रिपीट कर करके सुनाई, कुछ नहीं बदलता था उसकी स्टोरी में, सिर्फ जो मेन हीरो था वो चेंज हो जाता था। ओके, और अब जब जो बड़ी हो गई है, फोर इयर्स की हो गई है, तो क्या है, वो स्टोरी सुनते वक्त क्रॉस क्वेश्चन करती है अपने फादर से। जो चीज़ उसको सही नहीं लगती स्टोरी में, वो अपने उसमें व्यूज़ बताती कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, या उसको स्टोरी में कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो वो क्वेश्चंस पूछती है अपने फादर से। तो अब क्या कर रहा है, अब जैक बड़ा हो गया है और अब जो जो है वो बड़ी हो गई और जैक नई नई स्टोरीज इन्वेंट नहीं कर पा रहा अपनी बेटी जो के लिए, तो वो क्या करे अब। तो इस बार वो पूछता है अपनी डॉटर से कि अब बताओ तुम्हें आज कौन सी नई स्टोरी सुननी है। तो यूजुअली जो स्टोरी सुनाता है जैक अपनी डॉटर जो को, वो सेम ही होती थी। उसमें क्या होता था, the hero small animal known as Roger meets an owl with his problem. The owl directs Roger to the wizard. The wizard solved the problem with his magic wand. Roger felt good. He played along with the animals of the woodland. But when his father used to come back, he went back there to eat supper with him. Joe feels happy with this ending.
तो दो सालों से जैक एक ही तरीके की स्टोरी सुनाता है हमेशा जो को। क्या होता है उस स्टोरी में? एक हीरो होता है जिसका नाम, एक हीरो होता है जिसका नाम होता है रॉजर। ये यूजुअली एक छोटा एनिमल होता है और हर बार वो स्टोरी में जो रॉजर होता है ना, बस उसको चेंज कर देता है। कभी वो रॉजर फिश होता है, कभी रॉजर स्क्वेरल होता है, कभी रॉजर मंकी होता है। बाकी पूरी स्टोरी उसकी सेम रहती थी। क्या होता था, एक छोटा एनिमल होता था, उसका नाम हमेशा क्या होता था, रॉजर। उसको कोई प्रॉब्लम होती थी, वो हमेशा अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आउल के पास जाता था। आउल उसको बोलता था तुम विजर्ड यानी जादूगर के पास जाओ, वो तुम्हारी प्रॉब्लम ठीक कर देगा। तो रॉजर जो होता था विजर्ड के पास जाता था। विजर्ड कुछ मैजिक स्पेल यानी अपनी मैजिक वॉन्ड से, जादुई छड़ी से कुछ मंत्र पढ़ता था और रॉजर की प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया करता था। रॉजर हैप्पी हो जाता था और इस बदले कुछ पेनीज, कुछ पैसे देता था विजर्ड को, जो भी विजर्ड को चाहिए रहते थे। फिर क्योंकि रॉजर की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाया करती थी, वो हैप्पी हो जाता था और सारे दूसरे एनिमल्स के साथ वुड्स यानी जंगल में खेलने लगता था। फिर उसके बाद वो घर चले जाता था अपनी मम्मी के पास, क्योंकि रात होने लगती थी और उसके फादर भी घर आने वाले होते थे और पूरी फैमिली फिर साथ में बैठ के सपर यानी इवनिंग की कुछ लाइट मील साथ में खाते थे और स्टोरी खत्म हो जाया करती थी। और ये स्टोरी से जो हमेशा खुश होती थी, क्योंकि जो ने हमेशा ये स्टोरी सुनी होती थी। Later, her father told the story of a little animal called Roger Skunk. Just like other heroes of his story, even Skunk has a problem. He used to smell awfully bad. पर एक दिन जैक ने स्टोरी सुनाई किसको? अपनी बेटी जो को। इस बार हीरो रॉजर ही था, लेकिन कौन सा एनिमल था? रॉजर स्कंक। स्कंक एक ब्लैक कलर का छोटा सा एनिमल होता है जो कैट जैसे, थोड़ा बहुत स्क्विरल जैसे दिखता है। इसकी स्टोरी सुनाई और इस बार स्टोरी में प्रॉब्लम क्या थी रॉजर की? उसकी प्रॉब्लम ये थी कि ही स्मेल्ड ऑफुली बैड, यानी उसके अंदर से बहुत गंदी स्मेल आती थी, जिसकी वजह से दूसरे एनिमल्स उसके साथ नहीं खेलते थे। तो इस बार स्टोरी ये थी। The wizard made him smell like roses and little animals liked him and played with him. तो वो अपनी प्रॉब्लम लेके आउल के पास गया और आउल ने रॉजर स्कंक को विजर्ड के पास भेजा। विजर्ड ने उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और उसकी बैड स्मेल हटा के उसको रोजेस, गुलाब के फूलों की स्मेल दे दी। वो बहुत खुश हो गया और जो भी खुश हो गई क्योंकि रॉजर स्कंक खुश हो गया था स्टोरी में। However, Skunk's mother wanted Skunk to get back his original smell. She took him back to the wizard. The wizard again made him skunk smell as awful as ever. तो रॉजर स्कंक खुश होने के बाद अपनी मॉम के पास गया घर वापस। और इस बार क्या होता है, इस बार उसकी जो मॉमी है वो बहुत गुस्सा होती है कि तुम्हें रोजेस जैसा स्मेल किसने करवाया। तो रॉजर स्कंक उनको बताता है कि मुझे ऐसा स्मेल विजर्ड ने कराया। तो उसकी मॉमी बहुत गुस्सा होती है, वो कहती है अभी के अभी मेरे साथ चलो विजर्ड के साथ और मैं अपनी बड़ी सी अम्ब्रेला स्टिक से उस विजर्ड के हेड पे हिट करूंगी। और उन्होंने ऐसा किया भी, उन्होंने विजर्ड को हिट किया और विजर्ड से कहा कि मेरे बच्चे को वापस वैसा ही बनाओ जैसे ओरिजिनल स्कंक्स होते हैं।
और उसने उसकी रोजेस की स्मेल वापस लेके उसको वापस वैसे ही बना दिया और उसके अंदर से गंदी सी स्मेल आने लगी। स्कंक्स मदर वॉज हैप्पी, और अब रॉजर स्कंक की मम्मी हैप्पी हो गई क्योंकि उनके बेटे में से वापस से वो गंदी वाली स्मेल आने लग गई। However Jo was not happy, लेकिन ये चीज़ सुन के जो बिल्कुल हैप्पी नहीं थी कि क्यों किया रॉजर स्कंक की मम्मी ने उसके साथ ऐसा। बेचारा रॉजर स्कंक रोजेस जैसा स्मेल होने लगा था, सारे बच्चे उनके साथ उसके साथ खेलने लगे थे और रॉजर स्कंक की मम्मी ने वापस से उसके अंदर स्मेली वाला उसको स्कंक बना दिया। She desired that the wizard should hit the stupid mother. However, Jack defended the mother's action. तो जो ने ये इंसिस्ट किया कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, रॉजर स्कंक की मम्मी को विजर्ड हिट करना चाहिए। यानी जब विजर्ड को हिट करने गई थी रॉजर स्कंक की मम्मी, तो उस वक्त विजर्ड को भी अपनी मैजिक वॉन्ड से, अपनी जादू की छड़ी से जोर से मम्मी के सर पे हिट करना चाहिए और चेंज नहीं करना चाहिए था रॉजर स्कंक की फ्रेगनेंस को, उसकी खुशबू को रोजेस वाली। लेकिन जैक जो कि उसका फादर था, उसने ये बात नहीं मानी और कहा कि नहीं, जो रॉजर स्कंक की मम्मी ने किया वो बिल्कुल सही किया, क्योंकि वो अपने बच्चे से बहुत लव करती है, बहुत प्यार करती है और उसे पता है कि उसके बच्चे के लिए क्या सही है और क्या गलत है। क्योंकि उसकी जो मदर थी, किसकी, रॉजर स्कंक की जो मदर थी, वो इंडिविजुअलिटी पे बिलीव करती थी। वो सोचती थी हर इंसान अलग है, हर इंसान की एक अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी है और रोज़ की अपनी एक आइडेंटिटी है। रोजेस की खुशबू की वजह से जो रॉजर स्कंक ओरिजिनल है उसकी आइडेंटिटी खत्म हो गई। रॉजर स्कंक कहाँ से जाना जाता है? उसकी बैड स्मेल से। इसीलिए वो चाहती थी कि उसकी बैड स्मेल उसको वापस दी जाए ताकि उसकी ओरिजिनल आइडेंटिटी उसको मिल जाए। तो इसीलिए रॉजर स्कंक की मम्मी ने जो किया वो सही किया, ऐसा जैक ने एक्सप्लेन किया अपनी डॉटर को। लेकिन फिर भी जो, जो उनकी बेटी है जो, उसको मज़ा नहीं आया और वो बिल्कुल एंड में सेटिस्फाइड नहीं थी। सो, बच्चों यहाँ पे हमारी summary खत्म होती है। Now let's discuss some important question and answers. Question number 1, how does Jo want the story to end and why? जैसे स्टोरी एंड हुई थी कि रॉजर स्कंक की पुरानी बैड स्मेल वापस आ गई, ये जो एंडिंग थी स्टोरी की वो जो को अच्छी नहीं लगी। वो किसी डिफरेंट वे में स्टोरी की एंडिंग चाहती थी और वो क्यों चाहती थी ऐसा, ये हमें बताना है। तो Jo was not convinced with the ending of the story and insisted her father to retell the story. She did not want the skunk to be disliked by his friends. तो जो को बिल्कुल कन्विंस नहीं हुई थी, बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था स्टोरी के एंडिंग में, क्योंकि रॉजर स्कंक की रोजेस वाली स्मेल चली गई थी। उसने अपने फादर को इंसिस्ट किया कि नहीं, कल आप मुझे फिर से एक नई स्टोरी सुनाना जिसमें जो रॉजर स्कंक की मॉमी है उसको विजर्ड ने बहुत जोर से हिट किया है और रोजेस की स्मेल नहीं गई स्कंक के पास से, और उसके फ्रेंड्स उसको कोई नापसंद नहीं कर रहा, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। Jo refused to accept Roger Skunk's mother decision and wanted the wizard to hit mommy. She wanted a happy ending for the skunk. तो जो ऐसा क्यों चाहती थी? क्योंकि वो रॉजर स्कंक के लिए एक हैप्पी एंडिंग चाहती थी जिसमें उसको रोजेस की स्मेल मिले।
Like Jo, like any other child wanted the stories to have a happy ending. She did not want the skunk to be rejected by his friends. तो जो के जैसे चाहे कोई दूसरे बच्चे भी होंगे वो भी हर स्टोरी की हैप्पी एंडिंग ही चाहते हैं। इसीलिए जो चाहती थी कि उसको रोजेस की स्मेल मिले और बैड स्मेल ना मिले, ताकि सारे फ्रेंड्स उसके साथ रहें और उसके साथ खेलें, कोई दूर ना भागे स्कंक से। इसीलिए वो एंडिंग डिफरेंट चाहती थी। Question number 2, why does Jack insist that it was the wizard that was hit and not the mother? Jack ने अपनी बेटी से क्यों इंसिस्ट किया कि नहीं, विजर्ड मॉमी को हिट नहीं करना चाहिए, बल्कि मॉमी ने विजर्ड को हिट करके मार के बिल्कुल सही किया। तो ऐसा क्यों कहा जैक ने? तो Jack was angered by Joe's insistence that the wizard should hit the mommy. Jack believed that the parents knew what was best for their children. तो जैक को अच्छा नहीं लग रहा था कि जो कह रही है कि नहीं, रॉजर स्कंक की मॉमी को हिट करना चाहिए। तो इस क्योंकि जैक को ये लगता था कि पेरेंट्स जो करते हैं अपने बच्चों के लिए वो बिल्कुल सही करते हैं और वही करते हैं जो उनके लिए सही है। तो रॉजर स्कंक की मॉमी ने भी जो किया वो बिल्कुल सही किया। He defends Roger Skunk's mommy's decision. She did not approve of her child's changed order and made the wizard change him back. With Skunk's disgrace, Jack was reminded of his own humiliations as a child. He insisted that parents knew what was best for their children. तो रॉजर स्कंक की मॉमी ने विजर्ड को हिट करके उसको वापस उसकी ओरिजिनल फ्रेगनेंस, उसकी ओरिजिनल बैड वाली जो स्मेल है वो दिलवाई विजर्ड से। और ये सब देखकर जैक को ह्यूमिलिएशंस यानी अपने बचपन के वो दिन भी याद आए जब हो सकता है उसको काफ़ी अशेम्ड फील होना पड़ा फ्रेंड्स के सामने। इसीलिए जैक ने कहा कि नहीं, रॉजर स्कंक की मॉमी ने जो किया वो बिल्कुल सही किया, उसने वैसा ही किया जैसा हर पेरेंट को अपने बच्चों के लिए करना चाहिए। Question number 3, why is an adult's perspective on life different from that of a child's? तो क्वेश्चन में ये पूछा है कि जो अडल्ट्स होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं, उनका लाइफ का जो पर्सपेक्टिव है, यानी कि लाइफ के बारे में क्या सही है क्या गलत है, लाइफ ऐसी होनी चाहिए, तो जो लाइफ के बारे में जो सोच है बड़ों की वो बहुत अलग है बच्चों की सोच से। ऐसा क्यों? A child's thought and actions are not governed by the society's rules and actions. अब जो एक बच्चे की सोच होती है वो तो बिल्कुल फ्री सोच है, उनको जैसा सोचना है वो सोचते हैं। वो कभी गवर्नमेंट के रूल्स, रेगुलेशंस और दुनियादारी को दिमाग में रख के अपने डिसीजंस नहीं लेते। वो तो फ्री सोल हैं, आराम से जैसा उनको अच्छा लगता है वो वैसा सोचते हैं। The child speaks from heart and often has a very simple idea of justice that good is rewarded and bad is punished. तो बच्चे तो बेचारे बहुत नादान होते हैं, अपने दिल से बोलते हैं जो बोलते हैं। उनके लिए सही और गलत एक ही चीज़ है कि जिसने गलत किया उसको पनिशमेंट दो, जिसने सही किया उसको प्राइज या कोई रिवॉर्ड दो।
There is no hypocrisy in them. तो बच्चों के मन में कोई पाखंड नहीं है, बेचारे बहुत साफ दिल के होते हैं। Adults view on the world is more realistic. लेकिन वहीं अगर हम अडल्ट्स, बड़े ग्रोन अप्स की बात करें तो उनके जो व्यूज़ होते हैं लाइफ के बारे में वो बहुत रियलिस्टिक होते हैं, यानी कि वो प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली हर चीज़ को देख के समझ के फिर कोई अपनी बात या अपने डिसीजन को बताते हैं। They are more experienced and hence and hence have a better understanding of life. जो बड़े होते हैं उन्होंने ज़िंदगी बहुत देखी हुई है, काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होते हैं और तभी लाइफ के बारे में उनको बेटर अंडरस्टैंडिंग और समझ है कि हमें कहाँ क्या बोलना है, किस जगह कैसा डिसीजन लेना है। And ideas like morals, individuality etcetera and children realise later in life. तो बड़ों को ये सब चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आती हैं कि इंडिविजुअलिटी क्या होती है, यानी हर इंसान की अपनी एक अलग पहचान होती है और ये सारी चीज़ें समझने के लिए बच्चों को बहुत टाइम लगता है। बच्चे ये सारी चीज़ें नहीं समझ पाते हैं और लेटर जब लाइफ में वो भी एक्सपीरियंस हो जाते हैं वो तब जाके ये सारी चीज़ें समझते हैं और रियलाइज़ करते हैं कि हाँ, हमारे पेरेंट्स हमें सही कहा करते थे। ओके, इसीलिए बड़ों का और बच्चों के जो व्यूज़ होते हैं काफ़ी डिफरेंट होते हैं। So children, with this we come to an end of this session. I hope आपको summary and important question and answer समझ में आए होंगे और आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी जाके देख सकते हैं। अगर यूट्यूब पे आपको हमारे वीडियोस नहीं मिल रहे तो डायरेक्टली जो वेबसाइट है हमारी magnet brains डॉट कॉम, आप डायरेक्टली उस वेबसाइट को जब विजिट करेंगे तो इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ पे सारी क्लासेस मेंशन है, class 12th, 11th, 10th, 9th and so on. For example आपको क्लास 11th की इंग्लिश के वीडियोस देखने तो आप क्लास 11th पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे इस तरीके की लिस्ट ऑफ टीचर्स एंड अलग-अलग सब्जेक्ट्स आपके सामने आ जाएंगे जो क्लास 11th में पढ़ाते हैं। क्लास 11th में इंग्लिश मैं पढ़ाती हूँ तो इस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने list of all video lectures आ जाएंगे जो मैंने 11th में पढ़ाई हैं। कह लीजिए आपको 11th की हॉर्नबिल बुक का first chapter the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड then मेरा वीडियो इस तरीके से आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे आपको वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो इजीली आप वेबसाइट से कैसे एक्सेस कर सकते हैं। और एक चीज़ जो आपको बिल्कुल नहीं भूलनी वो है do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. So तब तक लिए bye bye and take care.